हेलो बच्चों, मेरा नाम है राजवंत सिंह और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं Percentile Booster Batch में। आज हम लोग करने वाले हैं फिजिक्स का 11th class का last chapter which is wave motion, ठीक है। और अच्छा चैप्टर है, इसके अगर बारे में बात करी जाए तो आपको एक बार थ्योरी फिर से मैं हर चैप्टर से पहले आपको बोलूंगा कि आपको चैप्टर के ऊपर के एनालिसिस तब समझ आएंगे जब आप एक बार चैप्टर को खुद से पढ़ेंगे, ठीक है। और उसके लिए किसी और के नोट्स नहीं, आपने जो खुद के बनाए हुए नोट्स हैं उनको अगर आप करेंगे तो आप ज़्यादा अच्छे से रिकॉल कर पाएंगे, एक तो पहली बात। और दूसरी बात, आप ये समझ पाएंगे कि हाँ किस प्रकार से क्वेश्चन जो आपकी थ्योरी पढ़ाई गई है उससे कैसे डिवेट हो रहे हैं या कैसे मॉडिफाई होके आ रहे हैं। कुछ क्वेश्चंस आपको अपने डायरेक्टली भी मिलेंगे अपने नोट से, राइट। तो wave motion का जो है हमारे पास यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो कुछ ज़्यादा जैसे फ्लूइड्स में था उस टाइप से कुछ ज़्यादा वो नहीं बन पा रहे थे, पैटर्न नहीं बन पा रहे हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि आप टॉपिक्स को समझ के आप इन क्वेश्चंस को नहीं कर पाएंगे, मतलब थोड़े थोड़े से मॉडिफिकेशन है, कोई ऐसा नहीं है कि जो सिम, आ, एक ही टाइप से रिपीटेटिव टाइप से हो रहे हो। wave motion में ऐसा नहीं है, ठीक है। कुछ क्वेश्चन जैसे डॉपलर इफेक्ट के है, अब फॉर्मूला एक ही है, अब उसको लगाने के तरीके अलग अलग है, तो हर क्वेश्चन में कुछ ना कुछ वेरिएशंस है। ट्रेवलिंग वेव है, स्टैंडिंग वेव है, छोटी छोटी चीजों पर आपको ध्यान देना है। तो आपको यहाँ पे कोई पैटर्न नहीं मैं बना के लाया हूं, जो भी हमारे पास क्वेश्चन हैं हम लोग उनको करेंगे और हर क्वेश्चन में अपने कंसेप्ट्स को रिकॉल करते हुए चलेंगे। That will be our target in this chapter, ठीक है। तो अगर हम लोग देखें आज का जो हमारे पास टारगेट है, टॉपिक्स जो हमें कवर करने हैं, वैसे वेव्स के बेसिक्स <coughs> उसके ऊपर travelling wave, standing wave, beats and beat frequency and Dopplers. अगर आप देखें तो सबसे ज्यादा वेटेज जो क्वेश्चंस के हैं, एक इस वाले पार्ट से है, इस वाले पार्ट से है, थर्ड नंबर पे इस वाले पार्ट पे है, फोर्थ नंबर पे आपका ये है बीट्स एंड बीट फ्रीक्वेंसी। ऐसा नहीं है कि बीट एंड बीट फ्रीक्वेंसी के ऊपर क्वेश्चन नहीं आए हुए हैं, इंडिविजुअल क्वेश्चंस भी हैं, ठीक है, और कुछ डॉपलर्स इफेक्ट के साथ मर्ज करके क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं, ठीक है। तो हम लोग इस चैप्टर को स्टार्ट करेंगे अपने जैसे जैसे हमारे पास क्वेश्चन आ रहे हैं, मिक्स क्वेश्चन रखेंगे, कोई टॉपिक हमारे पास कहीं मिस ना हो जाए, ठीक है। तो चलिए बेटा करते हैं लेक्चर की शुरुआत। पहला क्वेश्चन है हमारे पास, आ, पुराना है लेकिन कोई नहीं। Two longitudinal waves have equation y1 equal to two A sine omega t minus k x. एक आपके पास जो इक्वेशन दे रखी है बेटा, पहली इक्वेशन जो है that is two A sine हमारे पास omega t minus k x, एक आपको इक्वेशन ये दे दी गई है, और दूसरी आपको एक इक्वेशन दे दी गई है, ठीक है, आ, ए साइन टू ओमेगा टी, ठीक है, माइनस टू के एक्स, आपको एक इक्वेशन ये दे दी गई है। Will have same equal intensities के बारे में आपसे बात करी गई है। देखो दो वेव्स आपको दे दी हैं, एक का एम्पलीट्यूड टू ए है और एक का एम्पलीट्यूड हमारे पास, this is your amplitude, right. एक का एम्पलीट्यूड टू ए है और एक का एम्पलीट्यूड हमारे पास ए है। अब इन्होंने बोला है कि दोनों की इंटेंसिटी हमारे पास सेम होगी या नहीं होगी, ये बताना है। तो इंटेंसिटी ऑफ द वेव अगर आप ध्यान से देखें तो intensity of the wave frequency के स्क्वायर और एम्पलीट्यूड के स्क्वायर दोनों पर डिपेंड करती है।
अब सही, कई बच्चे कहेंगे सर आ, हमारे पास इंटेंसिटी तो सिर्फ एम्पलीट्यूड का स्क्वायर होता था। नहीं बेटा, अगर आप वेव्स वाले चैप्टर में जब इंटेंसिटी निकलवाते थे तो आपको वहां पे फ्रीक्वेंसी का भी टर्म होता था। जब हम लोग वेव ऑप्टिक्स की बात करते हैं तो हम कोहेरेंट सोर्सेज की बात करते हैं और कोहेरेंट सोर्सेज में आपकी फ्रीक्वेंसी सेम होती है, इसीलिए हम लोग कहते हैं K is equal, I is equal to K A square. लेकिन एक्चुअली में फ्रीक्वेंसी के टर्म को भी आपको कंसीडर करना चाहिए। अब बात आती है कि सर हमारे पास फ्रीक्वेंसी कैसे निकालेंगे, तो जैसे देखना पहले वेव की अगर मान लीजिए ओमेगा है तो इसके लिए अगर मैं टू पाई न्यू कह लेता हूं तो इसकी जो एंगुलर फ्रीक्वेंसी है omega dash that is equal to two omega, means इसकी जो फ्रीक्वेंसी आएगी that is twice of nu basically आएगी। तो दोनों की फ्रीक्वेंसी हमारे पास सेम नहीं है। क्लियर? तो इन्होंने कहा है कि will have the same intensity. अगर मैं बात करूं I one की, ठीक है, अच्छा अभी तो हमें चेक करना पड़ेगा फ्रीक्वेंसी सेम नहीं है। I one की अगर आप बात करें तो ये हो जाएगा आपका एन का स्क्वायर और टू ए का होल स्क्वायर इस प्रकार से, ठीक है। तो ये आ जाएगा फोर, मैं यहां पे कांस्टेंट ले लेता हूं, I one is equal to constant K, और ये हो जाएगा आपका K N square A square times of four. <clears throat> ये आ गया। अगर मैं आई टू की बात करूं बेटा तो ये हो जाएगा के, इसका फ्रीक्वेंसी टू एन है, इसका स्क्वायर कर लेते हैं, और एम्पलीट्यूड आपका ए है, इसका स्क्वायर कर लेते हैं, फिर से आपको four K N square A square आपको मिल जाएगा। तो अगर आप देखें तो इंटेंसिटी नो डाउट सिर्फ एम्पलीट्यूड पर नहीं फ्रीक्वेंसी पर भी डिपेंड करती है। तो इंटेंसिटी दोनों की सेम है। This is your true statement, this is your true statement, right. Statement two है intensity of the waves of given frequency in same media is proportional to the square of amplitude only. This is your false statement, this is your false statement. वो फ्रीक्वेंसी पर भी हमारे पास डिपेंड करती है। तो statement one is true and statement two is false. C option आपका आंसर बेसिकली रहेगा, ठीक है। चला जाए अगले क्वेश्चन पर। अगला question, a travelling wave uh, represented by y equal to a sin omega t minus kx is superimposed on another wave represented by a sin omega t plus kx. The resultant is. अब क्वेश्चन को रीड करते ही आपको ये चीज समझनी है कि ये जो आपका वेव को रिप्रेजेंट करा गया है, ठीक है, ये आपकी एक ट्रेवलिंग वेव है और आपकी ये वाली भी एक ट्रेवलिंग वेव है, ठीक है। अगर कोई आपसे पूछ ले कि इसकी डायरेक्शन क्या है, जब अगर यहां माइनस होता है तो ये पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में मूव करती हुई वेव है जिसका एम्पलीट्यूड आपका ए है बेटा, और ये वाली वेव की अगर बात करें तो ये नेगेटिव एक्स एक्सिस में ट्रेवलिंग वेव है जिसका एम्पलीट्यूड आपका ए है।
अब स्टैंडिंग वेव आपकी कैसे बनती थी? स्टैंडिंग वेव आपकी बनती थी कि जब आपकी दो वेव्स अपोजिट डायरेक्शन में एक मीडियम में सुपर इंपोज हो जाती हैं, जिनका एम्पलीट्यूड सेम भी हो सकता है और डिफरेंट भी हो सकता है, ए वन ए टू भी हो सकता है, ए एंड ए भी हो सकता है। अगर एम्पलीट्यूड डिफरेंट है तो आपको एग्जैक्टली नोड्स पर minimum amplitude A one minus A two मिलता है, और अगर एंटी नोड की बात करें तो A one plus A two मिलता है। जब एम्पलीट्यूड सेम हो जाते हैं तब नोड्स पर एम्पलीट्यूड आपको जीरो मिलता है और एंटी नोड्स पर एम्पलीट्यूड आपको टू ए मिलता है। तो अगर मैं इस केस की बात करूं तो एक स्टैंडिंग वेव बनने वाली है। तो इन्होंने कहा है the resultant is wave travelling along X axis, wave travelling along minus X axis. नहीं बेटा, ये आपकी गलत बात हो जाएगी। ये क्यों? क्योंकि इन दोनों के सुपरपोजिशन से आपको मिलेगी एक स्टैंडिंग वेव, और स्टैंडिंग वेव में एनर्जी का flow in either direction is not present. ठीक है, <clears throat> standing wave क्यों बोला जाता है कि वेव ऐसे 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 चल रही होती है, ठीक है, जिस डाय-, इस डायरेक्शन में अगर ई एनर्जी का फ्लो है, अपोजिट डायरेक्शन में भी ई एनर्जी का फ्लो हो रहा होता है, तो नेट फ्लो ऑफ एनर्जी आपकी जीरो हो जाती है। That's why it is called a standing wave. तो पहली बात, ट्रेवलिंग वेव तो बनेगी नहीं। अब इन्होंने क्या बोला है ए और बी ऑप्शन में, स्टैंडिंग वेव हैविंग नोड्स इत-, एट इतना, standing wave having nodes at इतना, तो इन्होंने ये मेंशन किया है। तो चलिए हम लोग दोनों इक्वेशन की बात करें, स्लाइड वही है ना, हाँ ठीक है। तो जो नेट आपका आएगा that will be Y one plus Y two. आप दोनों वेव्स को सुपर इंपोज करा दीजिए। ए साइन ये है आपका ओमेगा टी प्लस के एक्स एक, और दूसरा है आपका A sine omega t minus K x, इस प्रकार से है ना बेटा, ठीक है। A sine omega t plus K x and A sine omega opposite direction में चल रहे हैं। अगर आप यहां पर इसको ओपन कर दे, साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला लगा दे, ए कॉमन ले लेते हैं, साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला आएगा sine A cos B plus, plus cos A sine B, ये आएगा, ठीक है। और अगर आप इसकी बात करेंगे तो sine A cos B minus हमारे पास कॉस ए साइन बी, इस प्रकार से आपकी दोनों का सुपरपोजिशन बेसिकली हो जाएगा। और अगर मैं इसको थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करूं तो अगर आप देखें तो cos omega t sine K x ये वाला पार्ट कट जाएगा, तो रिजल्टेंट जो आपकी वेव आएगी that resultant wave will be two A, ठीक है, two A cos K x sine omega t, कुछ इस प्रकार से होगी। और this is a equation of a standing wave, equation of standing wave, ये आपकी स्टैंडिंग वेव की इक्वेशन है। जब भी आपका x वाला पार्ट और t वाला पार्ट, जैसे x वाला पार्ट और t वाला पार्ट सेपरेट आउट हो जाए तब आपकी स्टैंडिंग वेव होती है। बीट्स की वेव में दोनों ही टाइम के फंक्शन हमारे पास होते हैं, और ट्रे-, आ, ट्रेवलिंग वेव में ओमेगा टी और के एक्स फेज में आपको मिलते हैं। तो ये आपको देख के पता लग जाएगा। ये है अब आपका एम्पलीट्यूड, ये है this is your amplitude.
हाँ या ना? एम्पलीट्यूड जो स्टैंडिंग वेव का है is a function of x, is a function of x. ये x के साथ वेरी करता हुआ हमारे पास फंक्शन है। अब इन्होंने बोला है कि हमारे पास नोड्स कहां पर होंगे, किन किन x पर हमारे पास जनरली नोड्स होने चाहिए, ठीक है। तो अब मैं बात करूं नोड्स हमारे पास क्या होते हैं। नोड्स ऐसे पॉइंट होते हैं जहां पर आपका amplitude is equal to zero, जहां पर आपका amplitude is equal to zero. तो जहां जहां पर ये आपका एम्पलीट्यूड है ये जीरो होगा, वहां वहां पर आपके नोड्स होंगे। तो टू ए कॉस, अगर मैं नोड्स की बात करूं बेटा, नोड्स के अगर हम लोग एनालिसिस करें तो टू ए कॉस के एक्स आपका बेसिकली जीरो हो जाए तभी आपको नोड्स मिलेगा। मींस कॉस के एक्स की अगर आप बात करें तो जीरो हो जाए, या फिर के एक्स की अगर आप बात करें तो ये आपका two n plus one pi by two basically हो जाए, है ना। क्योंकि एन की वैल्यू अगर आप जीरो डालेंगे तो एन की वैल्यू जीरो, तो ये cos pi by two zero हो जाएगा। एन की वैल्यू अगर आप वन डालेंगे cos three pi by two zero, zero one two three and so on, इस प्रकार से हमारे पास हो जाएगा। और के की वैल्यू होती है two pi by lambda into x is equal to two n plus one pi by two, आप यहां पर रख सकते हैं। पाई से पाई हमारे पास कैंसिल आउट हुआ, एक्स की बात करेंगे टू एन प्लस वन हमारे पास लैम्डा बाय फोर बेसिकली ये आ जाएगा, ठीक है। तो हमारे लिए ऑप्शन में देखा जाए, ठीक है, टू, अच्छा लैम्डा बाय टू अगर हम लोग इसको इसी फॉर्म में रख लें तो ये आपका हो जाएगा एन बाई टू, ठीक है, या लैम्डा बाई टू, उस ऑप्शन के हिसाब से देखें तो n plus one by two into lambda by two, इस प्रकार से मैं लिख सकता हूं। इसका एक टू अंदर भेज दिया, एक टू उसके साथ रख दिया, और एन की वैल्यू आपके लिए कहां से कहां होनी चाहिए, zero one two three and so on, right. तो आपका अगर मैं इसके हिसाब से देखूं तो B option x equal to n plus half lambda by two, n की वैल्यू ये, तो B option that will be your answer, B option that will be your answer. Clear? चला जाए आगे। अगला क्वेश्चन है, a cylindrical tube open at both the ends. आपके पास एक सिलेंड्रिकल ट्यूब है, मैं क्रॉस सेक्शन बना रहा हूं, ये दोनों साइड से आपकी ओपन है, इधर भी ओपन है और इधर भी आपकी ये ओपन है, right. Has a fundamental frequency F in air. Fundamental frequency इसके अंदर कैसे बनती है? जब ओपन एंड पर आपका एंटी नोड और एंटी नोड हो जाए और बीच में आपका नोड हो जाए, तो क्योंकि डायमीटर नहीं दे रखा तो एंड करेक्शन नहीं लेना, आपकी जो स्टैंडिंग वेव इस प्रकार से आपकी बनती है, राइट। तो ये आपका जो एल लेंथ है इस प्रकार से हमारे पास होता है। रिवाइज करते हुए चलेंगे, एंटी नोड और नोड के बीच का distance is lambda by four हमारे पास होता है बेटा, और ये वाला भी हमारे पास लैम्डा बाय फोर बेसिकली होता है। तो आप कह सकते हैं एल की वैल्यू जो हमारे पास आएगी that is lambda by two, lambda is equal to two L. और अगर आप फ्रीक्वेंसी की बात करें तो that will be equal to speed into wavelength.
ठीक है, स्पीड इनटू वेवलेंथ, तो ये आ जाएगा आपका टू एल हमारे पास, और हाँ lambda is equal to two L, और स्पीड है अंडर रूट में टी बाय म्यू। कुछ गड़बड़ कर दी है हम लोगों ने, ठीक है। हाँ, हमारे पास speed is equal to frequency, yes, speed is equal to frequency into wavelength आएगा बेटा। तो फ्रीक्वेंसी की अगर मैं बात करूं, फ्रीक्वेंसी की बात करूं तो ये आएगा one upon two L under root में टी बाय म्यू, क्योंकि आपने फंडामेंटल बनाई है, इससे नीचे कोई स्टैंडिंग वेव प्रेजेंट नहीं है, तो ये आपकी है, ठीक है। तो कंसेप्ट रिकॉल कर लेंगे। अब इन्होंने कहा है कि फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी जो क्वेश्चन में गिवन है that is F. Fundamental frequency की अगर मैं बात करूं तो that is given as F, मतलब इस सिनेरियो में ये फ्रीक्वेंसी एफ है in air. The tube is dipped vertically in water so that half of it is in water, ठीक है। तो आपने इस ट्यूब को, आ, पानी में डिप कर दिया है कि आधा लेंथ, ठीक है, आधा लेंथ हमारे पास अब पानी में आ गया है, ठीक है। This is L by two in water, ठीक है। हाँ, the half of is in water, the fundamental frequency of the air column is now. अब जरा देखो कि ये हमारे पास, ये एक्चुअली में जब आपने पानी में कर दिया है तो अब आपके लिए ये क्या हो जाएगा, this is, uh, organ pipe close at one end, organ pipe closed at one end, एक एंड पर बंद हुई आपकी ऑर्गन पाइप। तो इसमें आपकी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी कैसे बनती है, जहां पे पार्टिकल ऑसिलेट नहीं कर पाएंगे नोड बनेगा, जहां पर पार्टिकल ऑसिलेट कर पाएंगे एंटी नोड आपका यहां बनेगा। This will be your lambda by two, lambda by four, sorry lambda by four, और ये वाली लेंथ आपकी कितनी है, एल बाई टू। तो इस केस में अगर मैं बात करूं, जरा यहां पर ध्यान से देखना, इस केस में बात करोगे तो lambda by four is equal to L by two और lambda is equal to L by, हमारे पास lambda is equal to two L, यही आ गया। और यहां पर भी लैम्डा आपका टू एल आया था। तो क्या आपको ये चीज समझ आ रही है कि इस बार भी जब अब एयर है तो स्पीड आपकी सेम ही रहेगी। अच्छा, यहां पर स्ट्रिंग नहीं है ना, तो वेलोसिटी ऑफ साउंड यहां पर कर लेंगे, वेलोसिटी ऑफ साउंड, क्योंकि वो अभी भी एयर में है तो वो सेम ही रहेगा, अपॉन टू एल है। तो यहां पर भी अगर आप फ्रीक्वेंसी की बात करेंगे एफ डैश, तो that will be one upon two L और वेलोसिटी ऑफ साउंड, ये आ जाएगा हमारे पास, है ना, हमारे पास ये आ जाएगा फ्रीक्वेंसी। और अगर आप देखें तो ये बिल्कुल सेम एफ के बराबर है। तो इन this case अगर आप बात करें तो frequency will be F only, तो डी ऑप्शन आप सभी लोगों का आंसर बेसिकली आ जाएगा। तो मैं जितने भी क्वेश्चन है, क्योंकि क्या होता है बच्चे फॉर्मूले को याद नहीं रखते, तो ऐसा नहीं है कि आप फॉर्मूले को, तरीका अगर आप समझेंगे तो आप बेसिकली डिराइव करते हुए चले जाएंगे स्टैंडिंग वेव्स पे, ठीक है। चला जाए आगे। अगला question, a pipe of length 85 centimetre is closed from one end. मान लीजिए कि आपकी एक पाइप है इस प्रकार से, ठीक है, और वो एक साइड से आपकी सिर्फ क्लोज्ड है, ठीक है, एक साइड से आपकी सिर्फ क्लोज्ड है। मैं इसको भी ओपन कर देता हूं क्योंकि इस क्वेश्चन में ये ओपन था, राइट, ऐसे।
क्लियर? अब जरा देखना, ये वाली जो आपकी पाइप है ये एक साइड से बंद है और इसका जो लेंथ है that is given as 85 centimetre. This length is given as 85 centimeter, is closed from one end. Find the number of possible natural oscillation of the air column in the pipe whose frequency lies between below 1250. अब जरा देखो इसके अंदर कितनी प्रकार की स्टैंडिंग वेव्स बनाई जा सकती हैं, बहुत सारी स्टैंडिंग वेव्स बनाई जा सकती हैं, है ना। अब बात है कि हमारे पास वेलोसिटी ऑफ द साउंड जो हमारे पास गिवन है that is equal to 340 metre per second, ठीक है। अब कोई फॉर्मूला अगर आपको याद नहीं है तब भी आप इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। वो आपके दिमाग से मेंटल ब्लॉकेज जो है फॉर्मूले का उसको सेपरेट आउट करना है, बस बेसिक्स आपको क्लियर होने चाहिए। भाई देखो अगर एक साइड से बंद है तो उसकी जो फंडामेंटल, अगर मैं फंडामेंटल की बात करूं तो फंडामेंटल कैसे बनेगी, जो पार्ट, जहां पार्टिकल ऑसिलेट नहीं कर पाएगा वहां नोड बनेगा, यहां एंटी नोड बनेगा, तो फंडामेंटल आपका कुछ इस प्रकार से होगा। क्योंकि डायमीटर नहीं दे रखा है तो एंड करेक्शन हम लोग नहीं लेंगे, तो यहां आपका एंटी नोड होगा, यहां आपका नोड होगा, and this distance length will be equal to हमारे पास लैम्डा बाय फोर होगा, तो lambda is equal to four L आ गया बेटा, है ना, ये आ गया हमारे पास। और अगर मैं स्पीड की बात करूं तो speed is equal to frequency into wavelength हमारे पास होगा, तो speed is 340 metre per second divide by wavelength is 4 times of 85, ये आपका हमारे पास न्यू नॉट फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी आएगा। इसको जरा एक बार आप कैलकुलेट आउट कर लीजिए, ठीक है। तो that will be equal to 340 divide by 4 divide by 85, है ना, डिवाइड बाय 85। अगर आप देखें यही आ रहा है ना हमारे पास फ्रीक्वेंसी, कुछ गड़बड़ तो नहीं है, 340, अच्छा ये सेंटीमीटर में है, ठीक है, ओके, तो ये इंटू हंड्रेड और कर देते हैं, ठीक है, मीटर्स में आ जाएगा हमारे पास, तो ये आएगा 34000 डिवाइडेड बाय हमारे पास फोर डिवाइड बाय 85 100। जो आपकी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी है दैट इज 100 हर्ट्ज की, ठीक है, दैट इज 100 हर्ट्ज की। अब या तो आपको पता हो कि हमारे पास क्लोज्ड ऑर्गन पाइप में ऑड इंटीग्रल्स में चलता है, लेकिन अगर नहीं भी पता, मान लो कि आपको ऑड इंटीजर का कंसेप्ट नहीं पता है, तो चलिए बेसिक से चलते हैं। आपने ये कर लिया, अच्छा यार फंडामेंटल जो बेसिक स्टैंडिंग वेव बनेगी वो 100 हर्ट्ज की होगी, तो 1250 से नीचे जितनी बनेंगी हमें उनको काउंट करना है कि कितनी बन जाएंगी। तो मैंने कहा यार चलो इसके बाद की स्टैंडिंग वेव कैसे बनती, यहां पर एक लूप और आ जाता, कुछ ऐसे हो जाता, है ना, तब यहां पर आपका नोड आ जाता। इसको देखते ही आपको पता लग जाएगा। तो नोड और नोड के बीच का डिस्टेंस हमारे पास लैम्डा बाय टू है और ये वाला आपका लैम्डा बाय फोर है। तो थ्री लैम्डा बाय, अगर मैं हम लोग फर्स्ट ओवरटोन की बात करें, फर्स्ट ओवरटोन की अगर आप बात करें तो थ्री लैम्डा बाय फोर इस बार आपका लेंथ बनेगा, तो lambda will be equal to four L by three आपका आएगा, यस। और अगर आप फ्रीक्वेंसी को निकालेंगे तो फ्रीक्वेंसी आपकी कितनी आ जाएगी, हमारे पास यहां पर आएगी थ्री एल, हाँ थ्री लैम्डा बाय फोर ही आएगा ना, आ, ये lambda by two and lambda by four, that will be equal to speed divided by frequency, O wavelength है ना। और अगर आप देखें तो three divide by four L velocity of sound आ जाएगा। और यहां पर आपका कितना आया था, fundamental frequency velocity of sound divided by हमारे पास फोर एल आया था। क्या आपको यहां से समझ नहीं आया कि ये तीन गुनी, ठीक है, ये थ्री टाइम्स पर आएगी, मतलब जैसे जैसे आपका बढ़ता चला जाएगा अगले ओवरटोन्स आते रहेंगे, that is three times of fundamental frequency, three F naught पर आपको मिलेगी, मतलब अगली फ्रीक्वेंसी आपको मिलेगी थ्री हंड्रेड हर्ट्ज पे। फिर इसकी अगली अगर आप करोगे तो हमारे पास फिर से हमारे पास ऑड इंटीजर्स पर, हमारे पास ऑड वाले पर आएगा, तो ये आपका आ जाएगा फाइव हंड्रेड हर्ट्ज पे, ठीक है, फिर सेवन हंड्रेड हर्ट्ज पे, फिर नाइन हंड्रेड हर्ट्ज पे, ठीक है, फिर आपका इलेवन हंड्रेड हर्ट्ज पे, और फिर ट्वेल्व हंड्रेड फिफ्टी से नीचे देखें तो ये आपकी फ्रीक्वेंसीज जनरेट होंगी। तो एक ये हो गया, दो, तीन, चार, पांच एंड छह, छह आपका आंसर बेसिकली हो जाएगा, ठीक है, छह आपका आंसर हो जाएगा। अगर आपको अभी भी है कि ये चीज रिकॉल नहीं हो पा रही तो इससे दो लूप आपके आ जाएंगे, तो lambda plus lambda by four जैसे आप करोगे फाइव लैम्डा बाय फोर आपकी अगली फ्रीक्वेंसी आएगी, तो फाइव टाइम्स हो गया, यहां थ्री टाइम्स हुआ था तो फाइव टाइम्स हो जाएगा, तो फाइव हंड्रेड हर्ट्ज पर आएगी, फिर सेवन हंड्रेड, फिर नाइन हंड्रेड, फिर इलेवन हंड्रेड, बारह सौ पचास के नीचे इतनी फ्रीक्वेंसीज पर यहां पर स्टैंडिंग वेव बनेगी, ठीक है। तो आप बिना फॉर्मूला, मतलब कोई आपको अगर ये वाला फॉर्मूला याद है, ठीक है, तब तो अच्छी बात है, नहीं याद है तो आप तब भी इसको कॉल, आ, रिकॉल कर सकते हैं। C option that will be your answer. चला जाए अगले क्वेश्चन पर। अगला question, a uniform string of length twenty metre is suspended from a rigid support, ठीक है। आपने एक बीस मीटर की लेंथ को, ठीक है, ऐसे मान लीजिए ये लेंथ है आपकी ट्वेंटी मीटर्स की, ठीक है, from a rigid support, a short wave pulse is introduced at its lowest end. आपने यहां पर एक छोटी सी एक वेव को बना के यहां पर फेंक दिया है, ठीक है, और it start moving up the string, the time taken to reach the support. ये ऑब्वियस है कि आपको ये क्लास में कहीं ना कहीं बताया गया होगा, ठीक है, ये कितने टाइम में ये जो स्ट्रिंग है टॉप पॉइंट पर पहुंच जाएगी, आपको इसके बारे में बताना है। अब अगर आपने नोट्स में ये चीज ध्यान से दिखी है तो, तो मिल जाएगा, नहीं भी है तो भी कोई ऐसी बात नहीं है, क्योंकि टीचर ने आपको ये चीज जरूर बताई होगी कि अगर आप velocity of wave in string की अगर आप बात करें, ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है, स्टार मार्क कर लेना, that is equal to under root में tension divide by mass per unit length mu.
अब बात यहां पर जरा ये चीज समझना कि जैसे जैसे वेव यहां पर आएगी तो इसके नीचे का जितना भी पार्ट है, इसके नीचे का जितना भी पार्ट है, यहां का टेंशन अलग होगा, यहां का टेंशन अलग होगा, यहां का टेंशन अलग होगा। As we move up tension will keep on varying. और अगर आपकी टेंशन वेरी कर रही है, मास पर यूनिट लेंथ आपका कांस्टेंट है, तो ऑब्वियस सी बात है जो ये वेव है ये अलग-अलग स्पीड पर ऊपर भागेगी। तो आप डायरेक्टली क्या कर सकते हैं? नहीं। और अगर आप डायरेक्टली नहीं कर सकते तो इंटीग्रेशन ही आपका एक एकमात्र रास्ता बचता है। तो आइए, कंसेप्ट आपका यहां से बना कि आपको जो टीचर ने बता रखा है, तो अब आपको ये चीज सोचना है कि टेंशन वेरी करेगा। तो अगर आप यहां से किसी भी एक्स डिस्टेंस पर चले जाएं तो इससे नीचे का जो यहां पर टेंशन होगा, आप यहां पे लिख सकते हैं that will be equal to weight of hanging part, weight of hanging part, जो नीचे आपका पार्ट हैंग कर रहा है वो रहेगा। और एल लेंथ है, अभी मैं यहां पर कैपिटल एल लेता हूं, ठीक है, तो जो एल लेंथ पर आपका मास है एम, पर यूनिट लेंथ पर हो जाएगा एम बाय एल, तो एक्स लेंथ का मास हो जाएगा M by L into X. तो यही तो आपका म्यू है। तो क्या मैं कह सकता हूं जो आपका टेंशन एट एनी एक्स है, टेंशन एट एनी एक्स, किसी भी एक्स पर जो टेंशन होगा that will be the weight of the hanging part, ये वाला part, that will be mu x g. तो velocity of the wave at any x, at any x, किसी भी एक्स पर जो आपकी वेलोसिटी होगी that will be under root में टेंशन की जगह mu x g divided by mu, ये कट गया, अंडर रूट में एक्स इंटू जी, ये आपकी वेलोसिटी आई। क्लियर? बहुत प्यारा क्वेश्चन है, ध्यान से। तो वेलोसिटी एक्स के साथ वेरी कर रही है। अब हमें चाहिए टाइम कितना लगेगा ऊपर तक पहुंचने में, तो आपको भी पता है velocity is equal to under root में एक्स इंटू जी है। अगर मैं इसको dx by dt रख लेता, ठीक है, dx by dt अगर मैं इसको रख लूं तो dx by root x is equal to root of g into dt ऐसे लिख लेते हैं। X आपका कहां से कहां वेरी कर रहा है, जीरो से कैपिटल एल, मैं जनरल फॉर्मूला बना देता हूं, और टाइम आपका जीरो से कैपिटल टी जा रहा है। अगर आप इसका इंटीग्रेशन करेंगे टू रूट एक्स आएगा फ्रॉम जीरो से एल, और ये आपका आ जाएगा root g into t from zero से टी, राइट। तो अगर आप देखें तो two root L minus zero is equal to root g into t. अगर आप देखें तो टाइम की वैल्यू जो आपकी आ रही है ट्वाइस ऑफ अंडर रूट में एल बाय जी, ये आपका आंसर है। अब ये जनरल फॉर्मूला आपको याद रखना है। अगर आप देखें तो लेंथ की वैल्यू आपकी 20 मीटर्स थी और जी की वैल्यू आप 10 लेके चल सकते हैं, तो time will be equal to two root of twenty by ten, तो that will be equal to two root two seconds.
ठीक है, तो ये आपका बेसिकली आंसर हो जाएगा टू रूट टू सेकेंड्स। तो B option that will be your answer. Clear? तो इस क्वेश्चन को स्टार मार्क कर लेना, बहुत अच्छा एंड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चला जाए आगे। अगला question, a heavy ball of mass m is suspended from the ceiling of a car by a light string of mass m। ठीक है, स्ट्रिंग का भी मास दे रखा है, ठीक है हमारे पास, लेकिन m is very very, uh, greater, capital M is very very greater, तो मैं ये मान लेता हूँ ये मासलेस ही है, और यहां पर आपका कैपिटल M मास है, लाइट स्ट्रिंग है, L लेंथ की मान लेते हैं। When the car is at rest, the speed of the transverse wave in the string is 60 meter per second. भाई देखो, जब कार रेस्ट पर है तो जो वेलोसिटी ऑफ द वेव का फॉर्मूला है स्ट्रिंग के अंदर, that is equal to under root में टी बाई म्यू है। तो ये बोल रहे हैं 60 मीटर पर सेकेंड है। जब देखो इसका तो मास निग्लेक्ट कर रहे हैं, तो इसका खुद का अपना कितना हो जाएगा, इसका खुद का अपना वजन हो जाएगा mg, और यही आपका टेंशन टी होगा। सर वायर का क्यों नहीं ले रहे? वायर का इसलिए नहीं ले रहे क्योंकि इन्होंने खुद अप्रोक्सीमेशन दे रखा है। अगर नहीं दिया होता तो ऑब्वियस सी बात है कि यहां पर वेरिएबल आपका आता है, इंटीग्रेट करना पड़ता है। ठीक है, तो अब यहां पर टेंशन की बात करें तो capital M G divided by mass per unit length ये आ गया। अब इन्होंने कहा है when the car has acceleration a, अगर ये कार ए एक्सेलरेशन से आगे चलना स्टार्ट कर दे, ठीक है, the wave speed increases to 60.5, to मतलब ये आपकी फाइनल वेलोसिटी इतनी हो जाती है। The value of a in terms of, uh, gravitational acceleration g is closest to, हमारे पास नियर अबाउट जो है वो आपको बताना है। अब जरा देखो, ये था तब जब हमारे पास frame is at rest, frame is at rest, frame is at rest. लेकिन अगर आपका यही वाला फ्रेम एक्सेलरेटेड होगा तब कैसा सिनेरियो होगा? लॉज ऑफ मोशन थोड़ा सा इन्होंने इसमें डाल दिया है। तो आपको भी पता है कि ये स्ट्रिंग कुछ ऐसा एंगल बना लेगी, थीटा ये होगा, और tan theta equal to A by G आपने लॉज ऑफ मोशन में पढ़ा ही है, इतने एंगल पर ये हमारे पास बेंड हो जाएगी। और जो आपका जी इफेक्टिव होता है, अगर आप देखें तो जी आपका यहां है, ए आपका यहां है, तो जी इफेक्टिव इन दोनों के बीच में मिलेगा, दैट इज अंडर रूट में G square plus A square, कुछ इस प्रकार से, राइट। तो जो टेंशन डेवलप होगा, आप ध्यान से देखना, जो आपका यहां पर न्यू टेंशन होगा that will be T new is equal to M into G effective हो जाएगा। और अगर मैं वेलोसिटी न्यू वाली की अगर मैं बात करूं तो ये हो जाएगा नया टेंशन जो डेवलप हुआ, और वायर का मास पर यूनिट लेंथ तो सेम ही रहेगा, तो that will be equal to under root में एम इंटू जी, आ, अंडर रूट में, अंडर रूट में G square plus A square divided by mu, वो तो अभी भी यही है। अब क्वेश्चन में क्या दे रखा है, ये 60.5 है, ठीक है, is equal to under root में M by mu under root में G square plus A square, कुछ इस प्रकार से, ठीक है। हमें ए की वैल्यू बतानी थी, दो इक्वेशन है, रेशियो ले लो, अगर मैं रेशियो ले लेता हूं तो आप यहां पर देख सकते हैं 60.5 डिवाइड बाय 60 अगर मैं कर लूं तो ये आपका हो जाएगा m और वो सारा कट जाएगा, तो अंडर रूट में अंडर रूट में g square plus a square divided by g, कुछ इस प्रकार से आ जाएगा, है ना? नहीं, हाँ यही आएगा। अगर आप देखें एम जी बाय म्यू है और यहां पे एम इंटू एस, तो इसको अगर आप लेते तो ये आ जाता है ना। और अगर मैं इसका स्क्वायरिंग कर दूं तो 60.5 डिवाइड बाय 60 का स्क्वायर अगर आप कर दें तो ये आ जाएगा अंडर रूट में g square plus a square divide by g square, ये आ जाएगा। नहीं, अभी तो जी ही आएगा। और अगर एक और बार स्क्वायरिंग कर दें तो 60.5 डिवाइड बाय 60 का होल की स्क्वायर या power 4 is g square plus a square divided by g square, कुछ आपको इस प्रकार से मिल जाएगा। हमें ए चाहिए। अब बात आ रही है इसको कैसे सॉल्व करें, तो क्या हम लोग इसमें ऐसे लगा लें, ठीक है, क्या हम लोग इसको ऐसे लिख लें 60 plus point five divided by 60 की power 4 is equal to g square plus a square by g square. और अगर मैं देखूं तो 1 plus point five divided by 60 की पावर 4 कुछ चमक रहा होगा बेटा आपको, और नहीं चमक रहा है तो बेटा चमकाइए, अब समय आ चुका है, बाइनोमियल लगा सकते हैं, बहुत छोटी वैल्यू है 1 के कंपैरिजन में। तो 1 प्लस बाइनोमियल यहां पर हम लोग लगा लें, ठीक है, बाइनोमियल अप्रोक्सीमेशन अगर हम लोग लगा लें तो 1 plus point five into four divided by sixty that will be equal to g square plus a square divide by g square. तो ये आ जाएगा 1 प्लस 2 डिवाइड बाय 60, है ना, equal to g square plus a square by g square. तो 1 by thirty, 1 plus 1 by thirty is equal to 1 plus a square by g square, ये आ गया हमारे पास, है ना। और कंपैरिजन अगर आप कर लें तो 1 divide by thirty is equal to a square by g square आ रहा है, तो a is equal to g divide by root of 30, ये आपकी वैल्यू अप्रोक्सीमेटली आ रही है, ठीक है। तो हमारे पास 6 का 36 आएगा, अगर देखा जाए तो ये 5 पॉइंट समथिंग के बीच में आ जाएगा, 5.5 के आसपास आप कह सकते हैं, 30 का रूट अगर देखें तो 5.5 के आसपास आ सकता है। तो ऑप्शन के नियर अबाउट की अगर मैं बात करूं तो ये g डिवाइड बाय 5 आपका वैल्यू होना चाहिए, है ना। ये आपका g divided by 5 B option should be your answer. Clear? चला जाए अपने अगले क्वेश्चन पर।
अगला क्वेश्चन है equation of the travelling wave on a stretch string of linear mass density. आपको क्वेश्चन में लैम्डा दे रखा है, that is 5 ग्राम पर मीटर, है ना। तो that is 5 into ten raise to power minus three K G per metre आ गया बेटा, that is your, uh, lambda, या आप म्यू कह सकते हैं, मास पर यूनिट लेंथ जैसे अभी हम लोग लेते हैं, ठीक है। Is the equation आपको दे रखी है ये वाली हमारे पास, तो ये एम्पलीट्यूड आपके लिए हो गया है 0.03, ओमेगा is 450 और k is equal to 9, ये आपको गिवन है। Where distance and time are measured in SI unit, the tension in the string is, ठीक है। अब जरा देखो दो, ये वाला क्वेश्चन आपको बहुत अच्छा, मतलब मल्टीपल टाइम्स पे रिपीटेटिव मिलेगा। एक स्ट्रिंग के अंदर velocity of the wave in a string, अभी हम लोग फॉर्मूले की भी बात कर रहे थे, अंडर रूट में टेंशन डिवाइड बाय म्यू होता है, है ना। तो अगर मैं देखूं तो v square into mu is your tension. अगर मेरे को किसी तरीके से स्पीड पता लग गई तो काम बन जाएगा, क्योंकि म्यू तो गिवन ही है। अब स्पीड कहां से निकालेंगे, ऑब्वियस सी बात है जो दूसरी चीज गिवन है ये। तो वेलोसिटी अगर आपको ये याद हो, ओमेगा इक्वल टू केंद्र विद्यालय, कई बच्चे केंद्र विद्यालय स्कूल से पढ़े होंगे और नहीं भी पढ़े होंगे तो जानते जरूर होंगे, इतना खतरनाक स्कूल है, है ना। तो इस तरीके से आप याद रखना, कभी भी आपको अगर इक्वेशन पता हो, इसके ऊपर 2023 में भी अभी क्वेश्चन आ भी गया है, ठीक है, बहुत सिंपल सा है, ओमेगा इक्वल टू केंद्र विद्यालय। तो टाइम के साथ ओमेगा है, ये के है, ठीक है। तो आप v निकालना चाहें, this is velocity of the wave that is equal to omega by K. तो omega is your 450 divide by 9, ये आ गया हमारे पास, क्लियर। अब बात आ रही है, अगर मेरे को टेंशन चाहिए था तो टेंशन is हमारे पास v का स्क्वायर, तो 450 इंटू 450, ठीक है, डिवाइडेड बाय हमारे पास 9 इंटू 9 इंटू म्यू की अगर आप बात करें तो 5 इंटू 10 की पावर माइनस थ्री, ये आ जाएगा हमारे पास, है ना। अगर देखा जाए ओमेगा आपका 450 है और k की वैल्यू आपके लिए 9 है, राइट। तो v square into mu, ठीक है। तो अगर हम लोग इसको कट कर लें तो हमारे पास 5050, ठीक है, तो 125 और इंटू 10 की पावर माइनस वन, 12.5 मीटर पर सेकेंड आपका आंसर बेसिकली हो जाएगा। D option that will be your answer. Clear? चला जाए आगे। अगला question, a travelling harmonic wave is represented by equation 10 raise to power minus three, क्योंकि ये इस प्रकार से तो मैं यहां लिख देता हूं equal to 10 raise to power minus three sine 50t plus 2x, कुछ इस प्रकार से है। Where x and y are in meter, t is in second, which of the following statement is, uh, is a correct statement? कौन सी हमारे पास करेक्ट स्टेटमेंट है? The wave is propagating along the negative x axis with speed इतना। The wave is pro-, अच्छा हमें डायरेक्शन बतानी है और स्पीड बतानी है। भाई देखो मैंने अभी आपको पहले ही बता दिया इक्वेशन से, ये सेम चीज आपको इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स में भी मदद करेगी, प्लीज ध्यान से समझना। जो फेज है उससे देखना, अगर यहाँ पे प्लस है तो ये नेगेटिव एक्स एक्सिस में मूव कर रही है, और कौन सी एक्सिस है जो यहाँ पर है, अगर आपका एक्स है तो ये नेगेटिव एक्स एक्सिस में जा रही है। And velocity of the wave की अगर आप बात करें तो that is omega by K, अभी हम लोगों ने निकाला था, तो omega is your 50 divided by K is 2, तो 25 मीटर पर सेकंड से ये नेगेटिव एक्स एक्सिस में चल रही है। तो 25 वाला ऑप्शन आपका ये दोनों, the wave is propagating along the positive X axis नहीं, the wave is propagating along the negative X axis with 25 metre per second. तो वेलोसिटी ऑफ द वेव के ऊपर कई बार क्वेश्चन आए हैं, इसको थोड़ा सा ध्यान से करना है। चला जाए अगले क्वेश्चन पर। अगला question, string is clamped at the both the ends and is vibrating in fourth harmonic. ठीक है, अब ये आपका स्टैंडिंग वेव का है, आपने एक स्ट्रिंग को दोनों साइड से क्लैंप कर दिया है बेटा, और ये फोर्थ हार्मोनिक में चल रही है। अब कई बच्चे हार्मोनिक ओवरटोन्स को नहीं समझते, तो मैं थोड़ा सा टाइम लेके आपको यहाँ पे इस कंसेप्ट को भी क्लियर कर देता हूं। आपको घबराने वाली बात नहीं है, ठीक है, आपको यहां पर घबराने वाली बात नहीं है कि सर हमें तो फोर्थ हार्मोनिक दे दिया था, हमें तो आ, ओवरटोन के बारे में बता दिया था, या, या तो देखो आपने क्लास में पढ़ा होगा तो आपको समझ आ रहा होगा फोर्थ हार्मोनिक में यहाँ पे चार लूप्स बनने वाले हैं। एक वो बच्चा है जिनको ये बात क्लियर है, आप इस क्वेश्चन को स्टार्ट कर सकते हैं, और जिनको ये बात क्लियर नहीं है सर हार्मोनिक्स ओवरटोन्स में कंफ्यूजन होती है, तो मैं उसको भी क्लियर करते हुए चलूंगा, ठीक है, क्योंकि मैं थ्योरी तो नहीं पढ़ा रहा हूं, लेकिन यस क्वेश्चन के हिसाब से मैं हमेशा कहता हूं जब भी आप क्वेश्चन करते हैं, मोर नंबर ऑफ क्वेश्चन जब आप करते हैं तो आप उतनी बार उस थ्योरी को रिवाइज कर रहे हैं, ठीक है। कुछ बच्चे क्वेश्चन की प्रैक्टिस को अपना टेस्ट समझते हैं, और मानना भी चाहिए, कोई ऐसी गलत बात नहीं है, आप टाइम बाउंड होकर अगर आप प्रैक्टिस करना चाहें लास्ट मोमेंट में मानना भी चाहिए, लेकिन आपको फिर भी एक ओवरव्यू पता होना चाहिए कि आपकी जो क्वेश्चन प्रैक्टिस है या फिर टेस्ट एनालिसिस है, ये हमेशा आपकी स्टडी का ही पार्ट है। अगर आप इसको समझेंगे कि ये आपकी सिर्फ एनालिसिस का पार्ट है तो गलत है, ये आपकी एक पढ़ाई का ही पार्ट है। जब आप कोई चीज को पढ़ते हैं तो कई बार हो सकता है उसमें आप कुछ कुछ माइनर लूप्स छोड़ देते हैं जिससे आपके क्वेश्चन खराब होते हैं, लेकिन जब आप क्वेश्चन को खराब करने के बाद सीखते हैं तब आपकी वो जो स्टडी थी वो और इंप्रूव होती है। तो this is a part of a study. तो आपको ये चीज समझनी है कि क्वेश्चन से थ्योरी को रिकॉल कैसे करना है, ठीक है। अब इन्होंने क्या बोला है, फोर्थ हार्मोनिक है। The equation of the standing wave, the stationary wave बोलो या स्टैंडिंग वेव, जो इक्वेशन है that is point three sine of point one five seven x ठीक है, और कॉस ऑफ 200 पाई टी। जरा मैंने देखो बोला था टाइम वाला और एक्स वाला जब सेपरेट आउट हो जाएंगे तो स्टैंडिंग वेव बन जाएगी। The length of the string हमें बतानी है, ठीक है, लेंथ ऑफ द स्ट्रिंग आपको यहां पर बतानी है, ठीक है, इसमें कितनी लेंथ होगी, क्लियर। अब देखो सबसे पहले तो उन बच्चों के लिए करते हैं जिन्हों को ये बात पता है कि फोर्थ हार्मोनिक है क्या, ठीक है, और जिनको नहीं पता है तो आप थोड़ा सा वेट करना, उसकी बात भी करेंगे। फोर्थ हार्मोनिक में जैसे, या फिर बे-, आ, चलो बेस से नहीं, पहले उससे जो हमारे पास फंडामेंटल होती है वो इस प्रकार से होती है। अगर मैं फंडामेंटल स्टैंडिंग वेव की बात करूं where wire is clamped at both the end, इस प्रकार से होती है, ठीक है। और दूसरी बात, अगर आप इससे ऊपर वाली स्टैंडिंग वेव बनाना चाहते हो तो अगली स्टैंडिंग वेव आपकी ऐसे बनती है, ठीक है। अगर आपको फंडामेंटल, ध्यान से समझना, फंडामेंटल जो आपने स्टैंडिंग वेव बनाई अगर वो फ्रीक्वेंसी एफ नॉट पर है तो ये आपकी कहलाती है फर्स्ट ओवरटोन। फंडामेंटल के बाद आपकी जो नेक्स्ट स्टैंडिंग वेव बनती है उसको हम कहते हैं फर्स्ट ओवरटोन। इसके बाद अगली जो बनेगी second overtone. This like a ranking, जैसे आपकी क्लास में फर्स्ट रैंक, सेकंड रैंक, आ, रैंक नहीं रोल नंबर, आपकी क्लास में रोल नंबर 1 भी है, 2 भी है, 3 भी है, 4 भी है, 5 भी है, 33, 34, जितने भी बच्चे हैं उसके हिसाब से। लेकिन आप सभी लोग पता है वो आपकी रैंक नहीं है क्लास में, रोल नंबर 1 है जरूरी नहीं हो कि वो बहुत तेज पढ़ने वाला बच्चा हो, है ना, तो रोल नंबर वाइज है, तो ये रोल नंबर हमारे पास है। अब जरा देखना, इस वाली स्टैंडिंग वेव को जो फ्रीक्वेंसी बनानी होती है, अगर आपको फ्रीक्वेंसी जनरेट करनी है तो ये आपकी टू एफ नॉट फ्रीक्वेंसी पर आएगी। फंडामेंटल के लिए अगर 100 हर्ट्ज है तो इसके लिए 200 हर्ट्ज की रिक्वायरमेंट होगी। अभी हम लोग इसको डिराइव कर लेंगे। आपका इसके बाद अगर आप सेकंड ओवरटोन की बात करेंगे तो उसके लिए जो आपको फ्रीक्वेंसी चाहिए that is three F naught. और आपको थर्ड ओवरटोन अगर आपको बनाना है, इसके अगले वाली के अगर बनाना है तो उसके लिए जो फ्रीक्वेंसी चाहिए that is four F naught. पहले तो ये चीज समझिए, आपका फर्स्ट ओवरटोन ऐसा था, सेकंड ओवरटोन में 3 लूप्स होंगे आपके, ऐसा होगा, और फोर्थ ओवरटोन में आपके 4 लूप्स होंगे कुछ इस प्रकार से, ठीक है, आपके 1 2 3 एंड 4, कुछ इस प्रकार से आपके लूप्स होंगे। क्लियर? सर हार्मोनिक्स वर्ड कहां है, यहीं पे समझा रहा हूं। देखो फंडामेंटल के बाद जब जब आपकी स्टैंडिंग वेव बनती है ओवरटोन्स की गिन-, गिनती स्टार्ट हो जाती है। फर्स्ट ओवरटोन मींस जो फंडामेंटल स्टैंडिंग वेव बनी थी उसके अगली जो स्टैंडिंग वेव है that is first, then second, then third and this. Harmonics क्या होते हैं? फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी के कितने मल्टीपल पे है, ये दोगुनी मल्टीपल पर है तो इसको आप कहते हैं सेकंड हार्मोनिक्स।
ये फंडामेंटल की तीन गुनी फ्रीक्वेंसी पर आएगा तो this will be our third harmonics. ये फंडामेंटल के चार फ्रीक्वेंसी पर आएगा तो fourth harmonics. Harmonics are the integral multiple of the fundamental frequencies, ठीक है। तो ये हार्मोनिक जरूरी नहीं है कि आपका, ध्यान से समझना, जरूरी नहीं है कि आपका फर्स्ट ओवरटोन फर्स्ट हार्मोनिक हो, ऐसा नहीं है। वो कौन सी फ्रीक्वेंसी है इतनी, अब वो फंडामेंटल के कितने टर्म्स पर है, that is your harmonics. Clear. अब जरा यहां पर ध्यान से देखते हैं, ठीक है, अब जरा यहां पर ध्यान से देखते हैं। इस क्वेश्चन में उन्होंने बोला है, ठीक है, इस क्वेश्चन में इन्होंने बोला है कि हम लोगों की जो वेव की इक्वेशन है वो ये है, और ये अपने फोर्थ हार्मोनिक में है, तो फोर्थ हार्मोनिक में चार लूप्स होते हैं, कुछ इस प्रकार से आपकी स्टैंडिंग वेव बनेगी, ठीक है। तो अगर आप यहां पर ध्यान से देखें तो this will be your node, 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 node and node. तो ये दो नोड के बीच का distance is lambda by two, lambda by two, lambda by two and lambda by two, ये होगा। और अगर आप इसको जोड़ दें, यही आपके लिए लेंथ ऑफ द वायर भी था बेटा, तो अगर आप इस चीज को जोड़ दें तो आपका two lambda is equal to length. अब किसी प्रकार से आप लैम्डा निकाल पाए तो काम बन जाएगा, है ना, किसी प्रकार से आप लैम्डा निकाल पाए तो काम बन जाएगा। और अब आपको दूसरी चीज क्या दे रखी है, इक्वेशन। तो क्या आपको ये चीज समझ आ रही है, यही आपका के है भाई। इक्वेशन जब हम लोगों ने कहीं ना कहीं इस पहले वाले क्वेश्चन में ही आई थिंक डिराइव कर दी थी, पहले या दूसरे क्वेश्चन में, देख, जरा देखो, एक्स के साथ ही आपका के होता है, टाइम के साथ ओमेगा होता है। तो आप यहां पर अगर हल्का सा ध्यान रखते, कहां गया वो क्वेश्चन हमारे पास, ये वाला क्वेश्चन, तो आपके लिए जो k की वैल्यू है that k is equal to हमें दे रखा है पॉइंट वन फाइव सेवन, और यही आपका होगा टू पाई बाय लैम्डा। तो लैम्डा अगर आप देखें तो two into pi divide by point one five seven, और अगर आप देखें तो three point one four divide by two point one five हमारे पास ये पाई बाय, अगर आप देखें तो पाई बाय ट्वेंटी हो गया, है ना। देखो थ्री पॉइंट वन फोर पाई है, डिवाइड बाय अगर आप ट्वेंटी कर देंगे तो पॉइंट वन फाइव सेवन है। तो थोड़ा सा दिमाग लगाना था, तो ये है pi by twenty, pi pi cancel out हो जाएगा, ये आ गया आपका फोर्टी मीटर्स, ठीक है। और अगर आपका ये फोर्टी मीटर्स आ गया है तो length of the wire will be equal to eighty metres, ठीक है, that will be equal to eighty metres, that will be your answer, ठीक है। तो किस प्रकार से आप अपनी थ्योरी को क्वेश्चन में इंकॉर्पोरेट करते हैं वो आपके लिए यहां पर मैटर करेगा। चला जाए आगे, अगला क्वेश्चन है, a string 2 metre long and fixed at its end is driven by four two forty hertz vibrator. मतलब आपके लिए जो लेंथ है दैट इज 2 मीटर्स और जो फ्रीक्वेंसी आपको दे रखी है दैट इज 240 हर्ट्ज की, ठीक है। The string vibrates in its third harmonic mode, ठीक है। ये आपकी जो स्ट्रिंग है दोनों साइड से हमारे पास क्लैम्ड है। थर्ड हार्मोनिक मोड की अगर आप बात करेंगे तो 3 लूप्स होंगे, है ना, हमारे पास लॉन्ग एंड, हाँ ठीक है। तो third harmonic mode, the speed of the wave in the fundamental frequency, fundamental frequency में, ठीक है, the speed of the wave in its fundamental frequency हमारे पास कितनी होगी, ठीक है। एंड फंडामेंटल तो नहीं है क्योंकि दो ऑप्शन दे रखे हैं, स्पीड ऑफ द वेव बताना और fundamental, and the speed of the wave, अच्छा दो पार्ट है, स्पीड ऑफ द वेव भी बताइए और हमारे पास फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी हमारे पास कितनी है। अभी आपको वो ये बात पता लग गई थी, ठीक है, कि इसकी जो फ्रीक्वेंसी होगी that will be 3 times of F naught, ये थर्ड हार्मोनिक है। और अभी आपने फ्रीक्वेंसी कितनी दे रखी है 240, तो 240 is equal to 3 times of F naught है। तो एफ नॉट की अगर मैं बात करूं तो 240 डिवाइड बाय 3, ठीक है, तो ये 80 हर्ट्ज की आपकी फ्रीक्वेंसी होगी फंडामेंटल की। तो ये दोनों तो ऑप्शन गए आपके, ये हो गया 80। अब बात आती है स्पीड। अब जरा देखना, speed is equal to frequency into wavelength होता है, बहुत बेसिक फॉर्मूला यूज करवा रहे हैं बार बार। तो हमारे पास स्पीड हमें चाहिए, है ना, फ्रीक्वेंसी आपने लगा रखी है 240, अब वेवलेंथ कितना होगा? अगर आप इसी को एनालाइज करें तो ये नोड है, ये नोड है, ये नोड है, ये नोड है, तो ये पूरा एक वेवलेंथ लैम्डा हो गया, ये आपका लैम्डा बाय 2 हो गया। तो मैं कह सकता हूं 3 lambda by 2 is your length, lambda is equal to two L by 3। बस यहां पर रखना है 2 इंटू एल बाई 3, तो ये आपका हो जाएगा 80 इंटू 2 इंटू लेंथ है आपका 2, तो 80 इंटू 4, 8 4 32, 300 मीटर, 320 मीटर आपका मीटर पर सेकेंड, ठीक है, मीटर पर सेकेंड आपका बी ऑप्शन आंसर चमक रहा होगा। क्लियर? चला जाए आगे। अगला क्वेश्चन है बेटा, a progressive wave travelling along the positive x direction is represented by. देखो यहां पर माइनस है तो ऑब्वियस सी बात है पॉजिटिव डायरेक्शन में चलेगा, ओ, आ, के के साथ एक्स है तो एक्स डायरेक्शन में भी चलेगा, ये बात उन्होंने सही बोली है, represented by this. It is a snapshot at t equal to 0 is given in the figure. For this wave phase phi is equal to, ये हमारे पास फाई की वैल्यू हमारे पास यहां पर क्या है, क्लियर? अब जरा देखना, Y equal to, कई बच्चे इस चीज को नहीं समझ पाते, लेकिन y equal to sine of k omega t minus k x, अगर मैं इस इक्वेशन की बात करूं और y is equal to a sine, H C Verma में ये लाइन दे रखी है, उस पर क्वेश्चन आ गया 2019 पे, ठीक है। और k x minus omega t, अगर मैं इसकी बात करूं, ये दोनों वेव्स हैं तो साइनोसाइडल, लेकिन दोनों में एक डिफरेंस है, ठीक है। ध्यान से समझना, जो आपकी omega t minus k x वाली जो वेव है वो ये है, ये भी साइन का है, ये इस प्रकार से होती है। जब t की वैल्यू जीरो, x की वैल्यू जीरो डालोगे तो ये भी जीरो आएगा, t की वैल्यू जीरो, x की वैल्यू जीरो डालो, और जब आप टाइम की डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज बनाओगे तो ग्राफ आपको ऐसा मिलेगा, और k x minus omega t का ग्राफ आपका ऐसा होता है, ठीक है, समझ रहे हो। अब जरा देखना, इस वाले ग्राफ में और इस वाले ग्राफ में एक फेज शिफ्ट है, फेज डिफरेंस है, दैट is of पाई। यार ये उल्टा साइन का ग्राफ है ना भाई, ये उल्टा साइन का ग्राफ है ना, तो इसमें फेज शिफ्ट कितना है, पाई। अगर आप यहां पर ध्यान से देखें तो ये इस प्रकार से ग्राफ है। इन्होंने कहा है कि के एक्स माइनस ओमेगा टी का ये जो ग्राफ है, लेकिन एक ऐसे समय से स्टार्ट हो रहा है जब ये ग्राफ इस प्रकार से है, ये ग्राफ आपका इस प्रकार से है। तो आप ये चीज समझ सकते हैं, इस ग्राफ में और इस ग्राफ में फेज शिफ्ट का डेल्टा फाई की अगर मैं बात करूं तो वो पाई का ही हुआ है ना। कैसे याद करना है, के एक्स माइनस ओमेगा टी का ग्राफ होता है ये। अब के एक्स माइनस ओमेगा टी में मैं ऐसा क्या शिफ्ट करूं कि ये इस प्रकार से हो जाए। आप इसको पाई की शिफ्टिंग कर दो, क्योंकि इसका एक और पार्ट यहां है, पाई की जैसी आप शिफ्टिंग करोगे तो ये वाला पार्ट इधर आ जाएगा, तो यही वाली वेव बन जाएगी। तो इसमें फेज डिफरेंस कितना है हमारे पास, पाई का, तो ए ऑप्शन आपका आंसर बेसिकली हो जाएगा। चला जाए अगले क्वेश्चन पर। <clears throat> अगला क्वेश्चन कह रहा है small speaker delivers two watt of audio input, ठीक है। एक आपका स्पीकर है बेटा, ठीक है, जिसकी पावर दे दी है टू वॉट्स की, ठीक है। At what distance from the speaker will one detect 120 decibel intensity sound. अब आप इससे कितनी दूर चले जाएं, ठीक है, आप यहां से कितनी दूर चले जाएं कि यहां की जो आपकी इंटेंसिटी है that is equal to 120 dB, ठीक है, 120 डेसिबल इंटेंसिटी साउंड हो जाए। और गिवन रेफरेंस I not की वैल्यू जो है आपके लिए that is ten raise to power minus twelve watt per metre square. अगर ये क्वेश्चन में नहीं भी गिवन है तो नॉर्मल इंसान के लिए ये वैल्यू आपको याद होनी चाहिए। अब डेसिबल है यूनिट इंटेंसिटी की, इसमें आपने थोड़ा बहुत वेव ऑप्टिक्स भी पढ़ा है तो आप उसको रिलेट कर पाएंगे। वहां पर वेव ऑप्टिक्स में लाइट के लिए चल रहा होता है और यहां पर साउंड के लिए चलता है। जैसे मान लीजिए मैं वेव ऑप्टिक्स का एक क्वेश्चन आपको दे दूं कि मान लीजिए कि हमारे पास एक बल्ब है, ठीक है, जिसकी पावर हमें पता है, ठीक है, पी नॉट पावर है, आर डिस्टेंस पर इससे इंटेंसिटी क्या होगी। तो आप लोग वेव फ्रंट बनाते थे ना भाई, आर डिस्टेंस पर आप कहते हैं कि सर इसका वेव फ्रंट ये होगा, और जब इसका वेव फ्रंट होगा तो यहां पर अगर आपको इंटेंसिटी निकालनी है तो power divided by area of wave front आपको करना है। तो आप यहां पर क्या करते थे बेटा, यहां पर कहते थे कि sir power is P naught divide by four pi R square. आप यहां पे इंटेंसिटी डिटरमाइन करते थे, है ना, डिटरमाइन करते थे, यही तो तरीका था। अब जरा ये चीज समझना कि इसमें और इसमें कोई ज्यादा डिफरेंस नहीं है, बस थोड़ा सा साउंड का टच है। इन्होंने पावर दे दिया है हमारे पास two watts, that is your P naught, ठीक है। एट what distance, ये आर की ऐसी क्या वैल्यू होनी चाहिए कि वन कैन डिटेक्ट इतना डेसिबल। अगर डेसिबल की बात है तो इंटेंसिटी आप निकाल सकते हैं। लाउडनेस का फॉर्मूला आपका होता है ten log to the base ten I by I naught, ये आपका फॉर्मूला होता है, है ना। मैं यहां की इंटेंसिटी निकाल लेता हूं, ये सॉरी ये यहां पे इंटेंसिटी नहीं, this is your loudness, ठीक है, this is your loudness. यहां की इंटेंसिटी कितनी है वो निकाल लेता हूं और फिर वेव फ्रंट वाले से अपने रिलेट कर लूंगा। पावर पता है, इंटेंसिटी यहां पे निकाल लूंगा अपॉन फोर पाई आर square. हो गया क्वेश्चन। तो पहले आपके दिमाग में ये पता होना चाहिए कि अगर मैं यहां पे इंटेंसिटी निकाल लूं, पावर पता है, आर चाहिए, वो निकाल लेंगे। इंटेंसिटी निकालना हमारा अब काम है। तो अब इंटेंसिटी के लिए आप यहां पर लाउडनेस का फॉर्मूला यूज कर सकते हैं। 120 is equal to 10 log to the base 10 I by 10 raise to power minus twelve, कुछ इस प्रकार से आ जाएगा, ठीक है। अगर आप इसको इस टाइप से काट दें तो ये आपका हमारे पास हो जाएगा 12 is equal to log to the base 10 I by I naught, या अभी 10 रेज टू पावर माइनस ट्वेल्व रख सकते हैं। अगर आप इसको यहां पर ले आए तो 10 raise to power 12 is equal to I by 10 raise to power minus twelve, और आई की वैल्यू आपकी आ जाएगी 1 वॉट पर मीटर स्क्वायर, है ना। हमारे पास इंटेंसिटी कितनी आ गई, 1 वॉट पर मीटर स्क्वायर की। अब बात आती है सर यहां पे इंटेंसिटी मेरे को पता लग गई है 1 वॉट पर मीटर स्क्वायर, तो अब क्या करें? तो मैंने कहा यार ये इसका जो वेव फ्रंट बनेगा तो इस वेव फ्रंट पर ये इंटेंसिटी यहां हो जाए, ये आर की वैल्यू पूछ रहा है। तो आप कहेंगे intensity is equal to P naught divided by four pi R square sir. मैंने कहा ओके, तो सर ये 1 है, पावर 2 है, मिली वॉट है या वॉट है, हमारे पास 2 वॉट ही है, ठीक है, डिवाइड बाय 4 पाई आर का square, R is equal to 2 divide by 4 pi का रूट। ये आपका मीटर्स में आंसर बेसिकली आ जाएगा, सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना है इंटू 100 सेंटीमीटर्स, ठीक है। तो अगर इसको आप कैलकुलेट आउट करेंगे तो ये आपका आ जाएगा 1 divided by 1 divided by 2 divide by 3.14 root, तो ये आ जाएगा आपका 0.3999 मीटर्स इंटू 100 सेंटीमीटर। तो 39.9 मीटर्स, वो सॉरी सेंटीमीटर्स के आसपास आपका आंसर होगा, ठीक है। तो हमारे पास बी ऑप्शन आपको चमक जाएगा। तो ये आपको क्वेश्चन जो है वेव ऑप्टिक्स के फ्रंट से भी इंपॉर्टेंट है। चला जाए आगे। अगला क्वेश्चन है, a tuning fork of frequency 480 hertz is used in an experiment to measure the speed of sound in air by resonance tube method. ठीक है, रेजोनेंस ट्यूब आपके लिए इंपॉर्टेंट है। आपके लिए एक एक ट्यूब होती है, ध्यान समझना, स्टैंडिंग वेव्स का ही है, ठीक है, ट्यूब होती है, इसमें आपने जो अपनी फ्रीक्वेंसी जनरेट करी है that is equal to 480 hertz की, that is equal to 480 hertz used in an experiment for measuring the speed of the sound in air by resonance tube method. The resonance is observed to occur at two successive length. हमारे पास पहले एक बार रेजोनेंस आपको मिली है 30 सेंटीमीटर पर और दूसरी आपको रेजोनेंस मिली है एट 70 सेंटीमीटर पर। Then v is equal to आपकी स्पीड ऑफ द वेव क्या है। जब आपकी फर्स्ट रेजोनेंस मिली है तो आपका कुछ इस प्रकार से स्टैंडिंग वेव बना होगा। जो आपकी सेकेंड रेजोनेंस मिली है आपका स्टैंडिंग वेव कुछ इस प्रकार से हुआ होगा, राइट। अब आपके ऊपर है कि आप इसको कैसे करना चाहें। पहले वाले डेटा से भी आप निकाल सकते हैं, यहां नोड है, यहां एंटी नोड है, तो आप कह सकते हैं lambda by four is equal to thirty centimetre, तो लैम्डा आपका आ गया 120 सेंटीमीटर। तो speed is equal to frequency into wavelength आप कर सकते हैं। फ्रीक्वेंसी आपका 480 है और वेवलेंथ आपका 120 डिवाइड बाय 100 ये है। आप एक डेटा ये भी ले सकते हैं। सेकंड अगर आप बात करें, आप पूरे का डेटा लेना चाहें 70 सेंटीमीटर, ठीक है, तो हमारे पास यहां पर हो जाएगा नोड, तो ये आपका लैम्डा बाय 2 है प्लस लैम्डा बाय 4 की अगर आप बात करें तो वो 70 है, तो 3 lambda by 4 is equal to 70 है, lambda is equal to 4 into seventy by three आपका आ गया। तो स्पीड की अगर आप बात करें तो फ्रीक्वेंसी इंटू वेवलेंथ आपकी होती है, तो फ्रीक्वेंसी है आपकी 480 और ये हो जाएगा 4 into seventy by three. Multiple readings लेके आप एवरेजिंग कर सकते हैं और एवरेज करके अपना आंसर रिपोर्ट कर सकते हैं, ठीक है। चला जाए आगे। Speed of the transverse wave on a straight wire, जो आपको वायर का दे रखा है, मास इज 6 ग्राम्स, तो 6 into ten raise to power minus three K G ये दे रखा है। Length is equal to 60 centimetre ये दे रखा है। And the area of cross section is equal to 1 millimetre का square equal to ten raise to power minus six metre का स्क्वायर ये दे रखा है। इज 90 मीटर पर सेकेंड, तो 90 मीटर पर सेकेंड की आपको एक स्ट्रिंग में दे रखा है। If Young modulus of the wire is, अगर आपको यंग मॉडुलस हमें दे रखा है दैट is 16 into 10 की पावर 11 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, ठीक है। The extension of the wire over its natural length, कितना एलोंगेशन हुआ होगा।
अब आपके दिमाग में पहली क्लियर आ रहा है यंग मॉडुलस दे रखा है तो force upon area delta L by L लगाना है, और अगर आपको इलोंगेशन लेना है तो F into L divide by A into Y हमें चाहिए। अब जरा देखो क्वेश्चन में क्या क्या दे रखा है, लेंथ आपको दे रखा है, एरिया आपको दे रखा है, यंग मॉडुलस आपको दे रखा है, सर फोर्स नहीं दे रखा। मैंने कहा दूसरा एक रिलेशन है v is equal to under root में t by mu, तो v square into mu is equal to your tension, या फिर यही आपका फोर्स का काम करेगा वायर के अंदर, है ना। तो v आपका 90 into 90 divide by mass per unit length, mass है आपका 6 इंटू 10 की power minus three divided by length की अगर आप बात करें 60 इंटू 10 की पावर माइनस टू, ठीक है, that is your force. और अगर आपका एक बार फोर्स आ गया तो आप इलोंगेशन भी कैलकुलेट आउट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका अगर मैं देखूं तो 6 ये हो गया 10 और ये आपका हो गया 8100 इंटू 10 की पावर माइनस वन हो जाएगा, ऊपर आ, एक और बढ़ जाएगा, ठीक है, ओए हमारे पास एक और जीरो यहां पर बढ़ जाएगा इंटू 10 की पावर माइनस थ्री, तो फोर्स की वैल्यू आ जाएगी आपकी 81 इंटू लेंथ है आपका 60 इंटू 10 की power minus two divided by area की बात करें 10 raise to power minus six into Young modulus की बात करें तो 16 इंटू 10 की पावर 11, है ना, यही आएगा। एक बार देख ले तो 10 हो गया 10 raise to power minus one और ये ऊपर चला गया तो तीन जीरो ये हो गए, ये कट जाएंगे इसके साथ 9 9 81, ठीक है, और 81 यहां रखा है, लेंथ आपका हो गया 16 इंटू 10 की power minus two, 10 raise to power minus six और ये, है ना। तो अगर हम लोग इसको कैलकुलेट आउट कर लें तो ये आपका हो जाएगा 81 into sixty divide by sixteen into ten raise to power minus two minus eleven और प्लस सिक्स, यही आएगा, है ना। तो ये वैल्यू आ रही है बेटा 81 into sixty divided by sixteen, तो 330.3 के आसपास ये कुछ ऐसे ही होगा, ठीक है। तो that will be equal to 303.7 into 10 की पावर, ये आपका हो गया हमारे पास 13, है ना, 13 में से 6 गया तो 7, तो माइनस सेवन हमारे पास मीटर्स में आया। अब इन्होंने कहा है मिलीमीटर्स में निकालना है, तो ये आपका आ जाएगा 303.7 इंटू 10 की पावर माइनस फोर मिलीमीटर्स में हो जाएगा। और अगर आप माइनस फोर की बात करें तो माइनस जीरो थ्री यही आएगा, ठीक है, जीरो थ्री सेवन एम एम के आसपास। तो आपका D option that will be your answer, आपका जो आंसर बनेगा that will be a D option. चला जाए अगले क्वेश्चन पर बेटा। अगला क्वेश्चन है transverse wave travelling on a taut, मतलब टाइट, टॉट मतलब हमारे पास टाइट, ठीक है, tight steel wire with a velocity v when the tension in it is, आपको जरा देखो वेलोसिटी ऑफ द वेव जो आपको गिवन है that is v, और जो आपकी टेंशन है that is 2.06 into 10 की पावर 4 न्यूटन, ये आपकी टेंशन है। When the tension is change to T, अच्छा टेंशन एक नया टी नॉट मान लेते हैं इसको, अब नया टेंशन टी है, the velocity changes to v by two, the velocity of T is closest to. तो I think ये आपको करना चाहिए। वेलोसिटी ऑफ द वेव आप देख सकते हैं इस वाले पार्ट से बहुत क्वेश्चन आए हैं, टी डिवाइडेड बाय म्यू, तो ये कह रहे हैं v is equal to under root में टी नॉट, या फिर v velocity of the wave is under root में टी, आ, टेंशन के प्रोपोर्शनल है, है ना। तो हमारे पास v equal to under root में, मैं ऐसे लिख लेता हूं, v divide by v by two is equal to T naught divide by T आ गया आपका, है ना। V v cut गया, twice is equal to under root में T naught divide by T, square कर दोगे 4 is equal to T naught divide by T, T is equal to T naught divide by 4। तो ये आपका आ गया 2.06 इंटू टेन की पावर 4 डिवाइड बाय 4। तो हमारे पास 0.25, I think B option आपको आंसर चमक रहा है, ठीक है, 2.06 डिवाइड बाय 4। तो हमारे पास, ओए हाँ यार पॉइंट गलती हो जाती है अभी, ठीक है, तो सी ऑप्शन आपका चमकेगा 5.15 है ना, 0.5 के आसपास आएगा। तो C option that will be your answer. Clear? चला जाए आगे। The wire of length L and mass per unit length हमारे पास, ठीक है, म्यू आपको दे रखा है सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस थ्री के जी पर मीटर, ठीक है, यूनिट का ध्यान रखते चलना है। Is put under a tension of इतना, ठीक है, आपको जो टेंशन दे दिया है that is 540 न्यूटन का आपको दे दिया है। Two consecutive frequency that it resonates are 420 hertz and 490 hertz. अब जरा यहां पर ध्यान से सुनना, इन्होंने कहा है कि हमारे पास एक वायर है और जब तक मेंशन नहीं किया है तो हम लोग ये मान सकते हैं कि ये वायर हमारे पास दोनों साइड से क्लैम्ड है, ठीक है, नहीं तो वो मेंशन करते हैं ओपन एट वन एंड। तो इन्होंने कहा है कि एक दोनों साइड से क्लैम्ड है, एक पहली जो फ्रीक्वेंसी, अब ये फंडामेंटल के बारे में इन्होंने मेंशन नहीं किया है, ठीक है। हमारे पास अगर आप देखें तो पहली जो फ्रीक्वेंसी है 420 हर्ट्ज है, हो सकता है इसमें कुछ नंबर ऑफ लूप्स बन रहे हो, एन नंबर ऑफ लूप्स बन रहे हो। एंड अगली जो आपकी फ्रीक्वेंसी है F2, that is equal to 490 hertz, ये है, ठीक है। तो इन्होंने कहा है कि एल हमारे पास क्या होगा, the length of the wire है ना, the wire of length L and mass per unit length, mu दे रखा है। अब हमें बेसिकली लेंथ बताना है। अगर मेरे को लेंथ निकालना है, अब जरा खुद से सोचते हैं कि भाई देखो हमारे पास जो फ्रीक्वेंसीज होती थी, अगर मान लो ये n times of F naught है तो ये आपकी n plus one times of F naught होगी। सर ये कहां से आ गया? मैंने आपको बताया था कि अगर वायर अगर कहीं दो उस पर क्लैम्ड है, दोनों साइड से क्लैम्ड है, तो हार्मोनिक्स की अगर बात करें तो हमारे पास दो लूप है तो second twice of frequency fundamental two F naught होगी, तीन लूप है तो थ्री एफ नॉट, फोर लूप है तो फोर एफ नॉट, ये कंसेक्यूटिव है। तो अगर मैं इसको कह रहा हूं कि इसके अंदर एन लूप्स हैं तो ये एन टाइम्स एफ नॉट हुआ होगा, इसके अंदर मैं कह रहा हूं एन लूप्स है, ठीक है, तो इसकी frequency n times F naught हुई होगी। इसका अगले की बात कर रहा हूं मैं, एन प्लस वन लूप की अगर मैं बात कर रहा हूं, क्योंकि फ्रीक्वेंसी बढ़ गई तो लूप बढ़ जाएगा, तो ये n plus one F naught हो जाएगा। अब हम लोग यहां से फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी को निकाल सकते हैं। अगर आप ध्यान से देखें, दोनों को माइनस कर दें, सब्ट्रैक्ट कर दें, अगर मैं दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दूं तो यहां एफ नॉट आ जाएगा और यहां पर आपका आ जाएगा 70 हर्ट्ज की आपकी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी है, 70 हर्ट्ज की आपकी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी है। और जब ये वायर दोनों साइड पर हमारे पास क्लैम्ड होती है तो जरा देखो फंडामेंटल नोड यहां बनेगा, ऐसे आपकी स्टैंडिंग वेव बनेगी, नोड यहां बनेगा। That lambda by two equal to L है तो lambda is equal to two L है, तो frequency fundamental frequency one upon two L under root में टी बाय म्यू आपका आता है। अब देखो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी आपको पता है that is equal to 70 is equal to one upon two L under root में टेंशन की बात करें तो 540 डिवाइड बाय म्यू की बात करें तो 6 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री आपका ये आ जाएगा। तो लेंथ निकालना है, चलिए अगले पेज पे देखते हैं। तो लेंथ की अगर आप बात करें तो one upon two into seventy under root में 540 डिवाइडेड बाय 60 इंटू 60 है क्या, सिक्स, सिक्स इंटू टेन की power minus three, six into ten की पावर माइनस थ्री, ठीक है। तो ये आपका आ जाएगा one divide by one forty under root में, ठीक है, 554 डिवाइड बाय 6, ठीक है, और ये आपका हो जाएगा ten raise to power two, यही आएगा ना भाई, वैल्यूज एक बार चेक कर ली जाए। हम्म, म्यू की वैल्यू हमारे पास सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस थ्री है, ठीक है, टेंशन आपका 540 है, हम्म, राइट, सही है। हम लोगों को बोल रखा है दो कंसेक्यूटिव फ्रीक्वेंसीज है, resonates at two consecutive frequencies 420 and 490, तो कंसेक्यूटिव है, ये फंडामेंटल नहीं दे रखा है, तो मैंने कहा अगर फंडामेंटल एफ नॉट है तो कंसेक्यूटिव के लिए एक में अगर एन लूप्स हैं तो ये एन एफ नॉट हो जाएगा, ये उसकी अगली हमारे पास एन प्लस वन हमारे पास एफ नॉट बेसिकली हो जाएगा, राइट। अगर हम लोग इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर लेंगे तो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी आ जाएगी, that will be our 70 hertz, clear. और फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी का आएगा one upon two L under root में टी बाई म्यू, तो ये वाला हमारे पास 70 equal to one upon two L और टेंशन हमारे पास 540, यस, कहीं हमारे पास गड़बड़ ना हो।
तो यहाँ पर हमारे पास इस वाले 70 को मैं इधर ले गया और ये हमारे पास इधर आ गया 140, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा हमारे लिए 10 डिवाइड बाय 140, ठीक है। और अगर हम लोग देखें, ठीक है, रूट ऑफ हमारे पास 54 डिवाइड बाय 6, अच्छा ये तो डायरेक्टली 9, अरे हाँ यार, ठीक है। तो ये आपका आ गया 3 और ये आपका कट गया 3 बाय वन फोर्टीन, थ्री बाय फोर्टीन। तो अगर आप देखें तो 3 डिवाइड बाय 14, तो ये आपका आएगा 0.214 मीटर्स, ठीक है, या 21 सेंटीमीटर के आसपास, 0.214। तो ये 2 पॉइंट क्यों आ रहा है, कहीं वही मेरे को कहीं गड़बड़ तो नहीं कर रहे हैं हम लोग। 6 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री, टेन की पावर, ओए होए होए, हाँ यहाँ पर गड़बड़ हो रही है ना, तो ऊपर जाएगा 4 हो जाएगा, तो 10 की पावर एक और आएगा, ठीक है, तो 2 1, हाँ, तो ये आपका होगा 2.14 मीटर्स, ठीक है। तो हमारे पास D option that will be your answer, clear. तो थोड़ा सा ध्यान रखना है बेटा, ये वाला पार्ट आपको एक बार आप स्टैंडिंग वेव्स के ये वाले पार्ट को थोड़ा सा क्लियर कर लो बेटा, तो ये आपके क्वेश्चन थोड़े से आसान आपके कर देगा, ठीक है। चला जाए आगे। अगला question, two identical string X and Z are made of same material, have tension T and TB, if the fundamental frequencies are इतना एंड इतना रिस्पेक्टिवली, then TX। अब फंडामेंटल फ्रीक्वेंसीज आपको दे ही दिया है, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी ये वाला क्वेश्चन आप करेंगे one upon two L under root में टी बाई म्यू है, ठीक है। तो आप सेम मटेरियल है तो मास पर यूनिट लेंथ हमारे पास सेम होगा, ठीक है। आइडेंटिकल स्ट्रिंग्स ले रहे हैं तो लेंथ भी आपका सेम होगा। Frequency is directly proportional to root of tension है, तो आपका ये क्वेश्चन होमवर्क में मैं आपको दे रहा हूं, प्लीज एक बार इसको आप ट्राई जरूर करिए। चला जाए आगे। अगला question, two cars approaching each other at a speed of 7.2 kilometre per hour. आपकी दो कार्स हैं, एक कार एक मान लेते हैं ए है, ठीक है, और आपकी एक दूसरी कार है बी, ये दोनों एक दूसरे को कितने पे अप्रोच कर रहे हैं, 7.2 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से, ऐसे, ठीक है। When they see each other both blows horn having frequencies, ये दोनों ही हॉर्न को ब्लो कर रहे हैं, तो जो फ्रीक्वेंसी इन्होंने डेवलप करी है that N naught is equal to 676 hertz की फ्रीक्वेंसी एंड 676 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी, ठीक है। The beat frequency heard by each driver will be, ठीक है। अब देखो बीट फ्रीक्वेंसी की अगर मैं बात करूं तो beat frequency is, beat frequency is difference of frequencies delta N, ठीक है, जो भी इन दोनों को फ्रीक्वेंसी सुनाई दे रही होंगी उसका डिफरेंस। अब लॉजिकली जरा समझना, ठीक है।
इस बंदे को एक अपने, ये हमारे पास जो बंदा है ये एन नॉट, इसको तो ये वाला हॉर्न अगर ये बजाएगा, ठीक है, तो इसको अप, ऐसे तुम अगर कार चला रहे हो और तुम हॉर्न बजा रहे हो तो तुम्हें भी सुनाई देता है और जो तुम्हारे सामने है या आसपास है उनको भी सुनाई देता है, दोनों को सुनाई देता है। इस बंदे के लिए अगर मैं बात करूं तो एक फ्रीक्वेंसी जो ये सुनाई दे रही होगी that will be 676 hertz इसकी खुद की, और इस बंदे को दूसरी साउंड जो इधर से हमारे पास आई होगी वो भी सुनाई देगी। तो एक्चुअली में इसके बाद दो साउंड आ रही है, उनकी difference of frequency is beat frequency. तो पहले तो ये आप यही सुनाई देगी। अब दूसरी बात है, इसको जो इधर से सुनाई देगी, N apparent is equal to N naught into V of sound plus minus V of O observer divide by velocity of sound plus minus velocity of source, यही होता है, है ना। अब बात है ये, ये साउंड है सर, इसमें कैसे करते थे? अब इसकी देखो एन नॉट तो आपके लिए 676 हो गई है। सबसे पहले जैसे ये साउंड को ब्लो करेगा, वो हॉर्न को ब्लो करेगा, तो साउंड वेलोसिटी ऑफ साउंड आपकी इस डायरेक्शन में। जब सेम डायरेक्शन में होते हैं वेलोसिटीज तब आप माइनस यूज करते हैं, अपोजिट डायरेक्शन में प्लस। तो जरा देखना वेलोसिटी ऑफ द साउंड लेके चलनी है हमें 340, कितनी हमारे पास 340, तो ये आपके लिए हो गया 340। अब देखो ऑब्जर्वर ये है आपके लिए, ऑब्जर्वर ये है, ऑब्जर्वर की वेलोसिटी इधर है, इसकी वेलोसिटी हमारे पास इधर है साउंड की, तो अपोजिट डायरेक्शन में आप प्लस लेंगे, ठीक है। और इसकी स्पीड है 7.2 kilometre per hour into five by eighteen से आप मल्टीप्लाई कर दीजिए, डिवाइडेड बाय हमारे पास 340। अगर आप सोर्स की बात करें तो ये आपका सोर्स हो गया, और ये सोर्स की वेलोसिटी और साउंड की वेलोसिटी सेम डायरेक्शन में है, तो माइनस आप करेंगे 7.2 इंटू फाइव बाय एटीन से, ठीक है। तो ये आपकी एक एपरेंट फ्रीक्वेंसी आएगी, एक आपकी ये वाली फ्रीक्वेंसी आएगी, और बीट फ्रीक्वेंसी आपकी डिफरेंस ऑफ फ्रीक्वेंसीज होगी। मान लीजिए एक N1 ले लेते हैं, एक आपकी N2 ले लेते हैं, तो वो आपकी बीट फ्रीक्वेंसी कैलकुलेट आउट होगी। थोड़ा कैलकुलेशन है, प्लीज एक बार आप इसको जरूर ट्राई करिएगा, ठीक है। चला जाए अगले क्वेश्चन पर। अगला question, a student is performing the experiment of a resonance column, the diameter of the column tube is 6 centimetre. इस क्वेश्चन को स्टार मार्क करना क्योंकि ये आपको तंग कर सकता है, ठीक है। अभी तक जो आपकी ट्यूब्स हैं उनका डायमीटर आपके पास अगर नहीं है तो एंड करेक्शन नहीं लेते, लेकिन अब इन्होंने डायमीटर आपको कितना दे दिया है, डाया is our 6 centimetre, ठीक है। तो कभी भी अगर आपको डायमीटर गिवन है तो ये क्या कह रहे हैं, कंसीडर एंड करेक्शन, कंसीडर, ठीक है, कंसीडर End correction. End correction क्या होता था याद करिए कि एक्चुअली में जो आ, हमारे पास ट्यूब का जो ओपन एंड है वहां बनता था एंटी नोड, वहां क्या बनता था एंटी नोड। लेकिन जब आपको डायमीटर दिया जाएगा तो end correction is 0.6 times the radius, या फिर डायमीटर के टर्म में बात करें तो 0.3 टाइम दी डायमीटर। मतलब अब आपका एंटीनोड यहां से थोड़ा सा बाहर की साइड पे कहीं बनेगा, तो ये आपका एंड करेक्शन आपको और लेना चाहिए, ठीक है। तो ये आपका आ गया। अब आ, हमें दे रखा था frequency of the tuning fork is 504, जो आपकी एन नॉट, ये एन फ्रीक्वेंसी है that is given as 504 hertz, ये आपको गिवन है। The speed of the sound at the given temperature, velocity of sound जो आपको गिवन है बेटा that is your 336 metre प्रति सेकंड, ये आपको गिवन है बेटा। The zero of the metre scale coincide with the top end of the, मतलब आपका यहां पे एक स्केल भी होता था, याद करिए एक्सपेरिमेंट, ठीक है, ये आपका एक स्केल है। वो कह रहे हैं कि जो स्केल का जीरो है इसके बिल्कुल टॉप एंड से मैच कर रहा है। The reading of the water level in the column when the first resonance occur, जब आपका पहला रेजोनेंस अकर होएगा तो ऑब्वियस सी बात है आपका पानी यहां तक कहीं आ चुका होगा। अब एक्सपेरिमेंट एक बार रिकॉल करना है आपको, ठीक है। तो यहां आपका नोड बनेगा, यहां आपका नोड बना होगा और एंटी नोड आपका थोड़ा सा बाहर बनेगा, तो ये आपका लेंथ एल मान लीजिए। इन्होंने ये पूछा the reading of the water level, water level हमारे पास किधर है ये आपको बताना है। तो आप इस चीज को जरा ध्यान से समझना, नोड और एंटी नोड के बीच का डिस्टेंस, नोड और एंटी नोड के बीच का डिस्टेंस लैम्डा बाय फोर इस बार होएगा आपका एल प्लस ई, ये हो जाएगा। तो lambda is equal to four times of L plus E, ये आ जाएगा। और speed is equal to frequency into wavelength आपका होता है। तो स्पीड आपकी कितनी दे रखी है 336 is equal to frequency is हमारे पास 504 इंटू वेवलेंथ की बात करें 4 टाइम्स ऑफ एल प्लस ई की बात करेंगे, आपका सेंटीमीटर में ही निकालना है हमारे पास, ठीक है। तो ई की बात करेंगे तो that will be 0.3 times of हमारे पास डायामीटर इज 6, तो छह तिया अट्ठारह, वन पॉइंट एट सेंटीमीटर, ठीक है। तो ये आपका आ जाएगा 1.8 सेंटीमीटर या डिवाइड बाय 100, अभी मैं मीटर्स में इसको निकालता हूं, ठीक है। तो या फिर आप इसको लिखना चाहें तो this will be your L effective, 4 times of L effective, ठीक है, एल इफेक्टिव, कोई कई बार कैलकुलेशन में गड़बड़ ना हो जाए, ठीक है। तो हमारे पास एल इफेक्टिव की अगर आप वैल्यू की बात करेंगे तो that will be 336 divide by 504 into 4, ये मीटर्स में आएगा इंटू 100 मैं कर दूं तो सेंटीमीटर में आ गया। तो वैल्यू आपकी आ जाएगी बेटा हमारे पास 336 इंटू 100, ठीक है, divide by 504 divide by 4, अगर आप देखें तो 16 पॉइंट।
six six centimetre, और इसी में से हम लोग यही आपके लिए L plus E है, ठीक है, और E की वैल्यू आपके लिए कितनी आई थी बेटा, 1.8, ठीक है, तो L is equal to 16.66 minus 1.8 centimetre में अगर आप इसी में माइनस 1.8 कर देंगे तो ओए हमारे पास हाँ 14 पॉइंट समथिंग आएगा, ठीक है, सही है, ठीक है, तो हमारे पास 14.8 आपका आंसर बेसिकली होगा। तो आपको ये एंड करेक्शन वाली चीज को ध्यान रखना है। अब मैं आपको बता रहा हूं, अगर, आ, ट्यूब जो ऑर्गन पाइप है उसमें भी एंड करेक्शन का क्वेश्चन बनता है। अगर आपका ऑर्गन ट्यूब दे रखा है open at both the end और डायमीटर दे दिया है तो दोनों साइड आप एंड करेक्शन लेंगे तो L plus two E आपकी L effective हो जाती है, ठीक है, तो प्लीज आप इस चीज को ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है the mass per unit length of a uniform wire is इतना, transverse wave of y equal to इतना, produce where x is in metre t is in second, the expected value of tension. I think ये आपका होमवर्क होना चाहिए, सेम चीज है, ठीक है। इक्वेशन से वेलोसिटी निकालेंगे और अंडर रूट में टी बाई म्यू से मैच करेंगे। चला जाए आगे। Tuning fork A of unknown frequency produces 5 beat per second. अब जरा देखो, एक ट्यूनिंग फॉर्क मतलब एक आपका ऑसिलेटर ही आप कह सकते हैं, एक ट्यूनिंग फॉर्क ये है और एक आपका ट्यूनिंग फॉर्क ये है, ठीक है। अब क्वेश्चन रीड करते हैं। Tuning fork A of unknown frequency, इसकी आपको फ्रीक्वेंसी नहीं पता, एन नॉट मान लेते हैं, एन ए मान लेते हैं, ठीक है। Produces 5 beat per second with a fork of unknown frequency of known frequency 340 hertz. इसकी जो फ्रीक्वेंसी है that is 340 hertz की, ठीक है। तो आप बीट इन दोनों के बीच में बीट फ्रीक्वेंसीज कितनी है, that is 5 beats per second, this is your beat frequency, ठीक है। तो क्या आप समझ सकते हैं एन ए की वैल्यूज क्या क्या हो सकती हैं? 5, अब ये भी हो सकता है ये 335 हो और ये भी हो सकता है कि ये 345 हो। ऐसा क्यों सर? क्योंकि अगर मान लो ये 335 हर्ट्ज की है तब इन दोनों के बीच में बीट फ्रीक्वेंसी तब भी 5 की आएगी और 345 की हुई तब भी बीट फ्रीक्वेंसी 5 की ही होगी। When fork A is filed, अगर आप ए को फाइल कर रहे हैं, फाइल करना मतलब थिन कर रहे हैं, घिस दिया आपने, ठीक है, तो थिन कर दिया है, तो अब ये वाली आपकी जो फॉर्क है ये पतली हो जाएगी ऐसे, और दूसरी वाली फॉर्क अभी आपकी ऐसे के ऐसे ही है, ठीक है। इन्होंने देखा है fork A is filed the beat frequency, अब इन दोनों के बीच में जो बीट फ्रीक्वेंसी है वो 2 बीट्स पर सेकेंड है, ठीक है, इसकी तो अभी भी 340 है। तो इस बार अगर आप देखें तो ए वाले को जो आपने फ्रीक्वेंसी इसकी हो सकती है 2 की, तो 338 भी हो सकती है और 342 भी हो सकती है। ये दो फ्रीक्वेंसीज हमारे पास हो सकती हैं। What is the frequency of fork A? A की कौन सी फ्रीक्वेंसी होनी चाहिए, ठीक है। ऑब्वियस सी बात है, ये पहले ओरिजिनल वाले की बात कर रहा होगा, है ना, हमारे पास। But, uh, what is the frequency of fork A? तो ओरिजिनल केस में हमारे पास फ्रीक्वेंसी क्या थी? अब जरा देखो कि अगर मैं किसी फॉर्क को घिस देता हूं, पतला कर देता हूं, तो ये जल्दी जल्दी ऑसिलेट करेगा, ठीक है, तो ये फास्ट ऑसिलेशन करेगा। और अगर ये फास्ट ऑसिलेशन कर रहा है तो टाइम पीरियड इसका कम हो जाएगा और फ्रीक्वेंसी इसकी बढ़ जानी चाहिए, हाँ या ना। जो पतली चीज होती है वो जल्दी जल्दी ऑसिलेट करेंगे, जल्दी जल्दी ऑसिलेट करेंगे तो उसकी फ्रीक्वेंसी हमारे पास बढ़ जाएगी। अब जरा यहां पर ध्यान से देखना, अगर हम लोग यहां पर बात करें 335, अब इसमें आपको दिमाग लगाना पड़ेगा, अगर ये 335 होती तो ये यहां से यहां बढ़ चुकी है, अगर ये पहले 345 होती तो ये कह रहा है ये कम हो गई है, तो ऑब्वियस सी बात है ये तो वैक्स लोडिंग पर होगा केस। अगर आप किसी पर वैक्स लगा दो, आ, इनके अगर आप, आ, ट्यूनिंग फॉर्क की बात है, वैक्स से जब आप लोड करते हैं तो भारी हो जाता है, भारी होने के बाद टाइम पीरियड बढ़ जाता है, फ्रीक्वेंसी कम हो जाती है। 345 से 342 ये वैक्स लोडिंग का केस होता तब आपकी बात सही है, लेकिन अगर आप देखें तो इसको आपने फाइल किया है तो फाइल करने में फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी, तो 335 से 338 हो गई, तो ये आपका फाइलिंग का केस ही है। तो आपकी ओरिजिनल फ्रीक्वेंसी कितनी होनी चाहिए थी, 335 हर्ट्ज की। ए ऑप्शन आपका आंसर बेसिकली होगा। अब आपको थ्योरी में रिकॉल करना है कि आपके जो बीट्स वाला था उसमें फाइलिंग का केस एंड वैक्सिंग का केस हमारे पास रहता है। बस्सी वाला वैक्सिंग दिमाग में आ गया होगा आपको, वैक्स लोडिंग का केस रहता है, तो उसको आपको एक बार एनालाइज करना है। चला जाए आगे। अगला question, travelling wave produces a standing wave represented by equation. अब जरा देखो ये आपकी एक स्टैंडिंग वेव है, अगर मैं इसकी बात करूं तो y is equal to 1 millimetre, तो ten raise to power minus three metres cos 1.57 centimetre inverse x, ठीक है, और sine of 78.5 second inverse into t, ये आ गया। तो जब आपका x और ये अलग-अलग हैं तो ऑब्वियस सी बात है ये आपकी स्टैंडिंग वेव का ही है पार्ट, स्टैंडिंग वेव का पार्ट ही है, ठीक है। The node closest to the origin in the region is, अब जरा देखना जो नोड बिल्कुल क्लोजेस्ट टू ओरिजिन है, ओरिजिन के बिल्कुल पास, उसका एक्स क्या है? भाई देखो यही तो आपका एम्पलीट्यूड हुआ ना, स्टैंडिंग वेव में amplitude is a function of x, standing wave में amplitude is a function of x, और ये आपको बता रहा है कि at x equal to zero अगर आप देखें, at x equal to zero तो कॉस की वैल्यू जीरो हो जाएगी, कॉस जीरो is one, तो हमारे पास एम्पलीट्यूड आपका आ जाएगा ten raise to power minus three, ठीक है, that is maximum amplitude से हमारे पास होगा। और मैक्सिमम एम्पलीट्यूड से अगर हमारे पास हुआ तो ये तो आपका एंटी नोड हुआ। नोड की अगर आप बात करें तो नोड एक ऐसा पॉइंट होता है जहां पर एम्पलीट्यूड नहीं है। तो ये क्या कह रहा है, कुछ ऐसी इक्वेशन है हमारे पास, स्टैंडिंग वेव आपकी कुछ ऐसे बन रही होगी, x इक्वल टू जीरो पर आपका एंटी नोड है, तो अगला जो पहला नोड आएगा तो that will be at a distance of lambda by four ना बेटा, है ना। तो जो आपका फर्स्ट नोड होगा that will be at x equal to lambda by four. अब सर लैम्डा कहां से निकालें, मैंने कहा थोड़ा सा दिमाग लगाओ, ये आपका k दे रखा है, k is equal to two pi by lambda, तो यही आपका देखा जाए तो पाई बाय टू सेंटीमीटर इनवर्स दे रखा है, है ना, यही तो दे रखा है, one point five seven is pi by two, ठीक है। तो आप यहां से लैम्डा निकालिए, ठीक है, उठा करके यहां पर रख दीजिए, आपको सेंटीमीटर में ही पूछा है, तो अगर आप देखें तो लैम्डा इज इक्वल टू आपका फोर सेंटीमीटर आ रहा है, और अगर ये फोर आ रहा है तो वन सेंटीमीटर आपका आंसर बेसिकली हो जाएगा। क्लियर? चला जाए अगले क्वेश्चन पर। अगला question, in a wave equation ये the velocity of the wave, ये अब आप निकाल सकते हैं, velocity of the wave is omega by K, ठीक है। हमारे पास ये तेईस में भी क्वेश्चन आ गया है। अब हाँ, इसमें गड़बड़ हो जाती है, कुछ बच्चे क्या करते हैं, ठीक है, गड़बड़ ना हो इसलिए मैं कह रहा हूं, कई बार चीजें गलत हो जाती हैं, इसमें तो ज्यादा इंपैक्ट नहीं पता लगेगा, लेकिन फिर भी आप कभी भी अगर इस प्रकार से है, कभी भी इस प्रकार से पूरे ब्रैकेट को खोल लेना, साइन ऑफ, ठीक है, क्योंकि यहां तो रेशियो लोगे तो ज्यादा इंपैक्ट नहीं आएगा, लेकिन कई बार गड़बड़ होते हुए देखा है मैंने, two pi by lambda into four hundred T minus two pi by lambda into x, ये आएगा हमारे पास, ठीक है। हम्म, राइट। मैं सोच रहा था इसमें और ऑल्ट्रेशन भी बता दूं, एक और क्वेश्चन भी आया हुआ है, ठीक है। इसमें एक, एक तो वेलोसिटी ऑफ द वेव भी पूछा हुआ है, एक velocity, maximum velocity of the particle भी पूछा हुआ है एक बार।
Maximum velocity of the particle भी पूछा हुआ है, कई बार इनका रेशियो भी पूछा हुआ है। जो v, v is equal to omega by k है, अब देखो यहां से आप ओमेगा, ये वाला पार्ट आपका ओमेगा हो गया, ये आपका ओमेगा हो गया और ये वाला आपका अब k हो गया। तो अगर आप वेलोसिटी ऑफ वेव की बात करते तो आपका ओमेगा आ जाएगा 2 pi by lambda into 400 divided by k की बात करेंगे 2 पाई बाय लैम्डा हमारे पास, तो 400 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। अब जरा देखना वेलोसिटी, क्योंकि जब हमारे पास ट्रेवलिंग वेव होती है ना तो इसमें पार्टिकल्स ऑसिलेशन कर रहे हैं। जरा देखना पार्टिकल इसमें ऑसिलेट कर रहे हैं किस डायरेक्शन में, कोई अगर आपसे पूछ ले वाई डायरेक्शन में, पार्टिकल का डिस्प्लेसमेंट वाई डायरेक्शन में है, वेव ट्रेवल किस डायरेक्शन में कर रही है, वेव ट्रेवल यहां माइनस है तो प्लस एक्स एक्सिस में आपकी वेव ट्रेवल कर रही है। तो पार्टिकल एसएचएम में होता है तो इसकी मैक्सिमम होती है ए ओमेगा। अब ए की बात करोगे तो आपका ए है 0.5 मीटर में दे रखा है तो 0.5। अब ओमेगा आपको जब रखना है तो ओमेगा आपका आता है 2 pi by lambda into four hundred. देखो यहां गलती हो जाती क्योंकि बच्चे कहते हैं सर आपने या हमने पढ़ा है टाइम के साथ वाला आपका क्या होता है, ओमेगा होता है, ठीक है। तो बच्चे ओमेगा 400 ले लेते तो यहां गलत हो जाता है, इसलिए कह रहा हूं ब्रैकेट ओपन कर लेना। यहां तो रेशियो ले रहे हो तो ये तो कट ही गया। अब कई बच्चे ये भी देख सकते हैं कि वेलोसिटी आपकी 400 मीटर पर सेकेंड थी, वो 400 मीटर पर सेकेंड की थी, ये ओमेगा नहीं है। जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो टाइम का जो कोफिशिएंट बनेगा that will be omega. तो यहां पर अब क्वेश्चन में तो लैम्डा नहीं दे रखा है, मैं इसलिए कह रहा था कि आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। कभी भी अगर आपको ब्रैकेट ब्रैकेट में कोई चीज दिख जाए, पहले आप ब्रैकेट ओपन करिए, फिर टाइम का कोफिशिएंट जो है वो ओमेगा है, एक्स का कोफिशिएंट जो है that is 2 pi by lambda. Clear? चला जाए आगे। A transverse wave is represented by इतना, the value of wavelength in for which the wave velocity become equal to, अच्छा देखो आई गया क्वेश्चन, ठीक है। अब जरा देखो ये इसी क्वेश्चन की मैं बात भी कर रहा था। A transverse wave is represented by, जरा ध्यान से देखना, y is equal to 2 sin omega t minus k x। अब वेव, अगर आप वेव प्रोपोगेशन की अगर आप बात करें तो वेव किस डायरेक्शन में प्रोपोगेट कर रही है, that is plus x axis. Particle का ऑसिलेशन किस डायरेक्शन में है, पार्टिकल का ऑसिलेशन की अगर आप डायरेक्शन की बात करें तो वाई एक्सिस। पार्टिकल जो होता है वो एसएचएम में होता है, इसीलिए हम लोग इसको एसएचएम ट्रेवलिंग वेव भी कहते हैं। The value of the lambda for which wave velocity, अब जरा देखो क्वेश्चन में क्या दिया है, velocity of wave becomes equal to maximum particle velocity, क्योंकि पार्टिकल ना एक्चुअली में अपनी पोजीशन के अबाउट ऐसे और ऐसे ए एम्पलीट्यूड का ऑसिलेशन कर रहा होता है। तो जब ये एस एच एम इधर कर रहा होता है, वेव का प्रोपगेशन आपका इधर हो रहा है, वेव प्रोपगेशन आपका इधर हो रहा है, इसीलिए हम लोग इसको कहते हैं ट्रांसवर्स वेव, ठीक है, कि पार्टिकल ऑसिलेशन इधर है, वेव प्रोपगेशन हमारा इधर है। तो velocity of the wave is omega by K आपका है, and maximum velocity of the particle is a omega. तो इन्होंने कहा है कि ये दोनों बराबर हो गए हैं। As per question, as per question की अगर मैं बात करूं तो omega by K is equal to A into omega, तो one by K is equal to A, ठीक है। अब इन्होंने कहा है तो वेवलेंथ बतानी है, तो के को अगर आप रखेंगे टू पाई बाय लैम्डा, तो lambda is equal to two pi into A हमारे पास आ जाएगा। Two into three point one four into हमारे पास एम्पलीट्यूड is to, ठीक है, टू, तो पाई के टर्म्स में डालें तो फोर पाई ऑप्शन में हमारे पास आंसर ए आपको चमकता हुआ दिखेगा, ठीक है। चला जाए अगले क्वेश्चन पर। Two cars A and B are moving away from each other in opposite directions, ठीक है, दो कार है, एक कार ए मान लेते हैं और एक कार हमारे पास बी है, ये अपोजिट डायरेक्शन में मूव कर रही है, एक इधर मूव कर रही है, एक हमारे पास इधर मूव कर रही है, ठीक है, in opposite direction. Both the cars are moving with a speed of 20 metre प्रति सेकेंड की स्पीड से, 20 and 20 with respect to the ground. If an observer in a car A detects a frequency of 20, इसने apparent frequency जो हर्ड कर रही है that is 2000 hertz की, ठीक है, of the sound coming from car B, what is the natural frequency of the sound? इसने हॉर्न को ब्लो करा तो साउंड आपकी ऐसे प्रोपेगेट हुई, this is velocity of the sound, ठीक है, और स्पीड ऑफ द साउंड हमें दे रखी है, वेलोसिटी ऑफ साउंड इज 340 आपको लेके चलनी है, ठीक है। अब जरा यहां पर ध्यान से देखना, जो आपकी एपरेंट फ्रीक्वेंसी होती है that is equal to N naught into velocity of sound plus minus velocity of observer upon velocity of sound plus minus velocity of source, ये होती है, ठीक है। इसने जो एपरेंट फ्रीक्वेंसी हियर करी है that is 2000, ओरिजिनल फ्रीक्वेंसी आपसे पूछी है 340, अब डिवाइडेड बाय 340, अब जरा देखना, ठीक है। अब आप कैसे रखेंगे साइन? ऑब्जर्वर आपका ये है, ये साउंड को हियर कर रहा है, this is observer and this is your source. देखो दोनों की, इसकी वेलोसिटी और इसकी वेलोसिटी सेम डायरेक्शन में, तब आप माइनस यूज करते हैं, माइनस ट्वेंटी हो जाएगा, और इन दोनों की डायरेक्शन अपोजिट है तो प्लस ट्वेंटी आपका हो जाएगा। आप देखें तो एन नॉट आप बेसिकली कैलकुलेट आउट कर सकते हैं, ठीक है। चला जाए अगले क्वेश्चन पर।
अगला question, the driver of a bus approaching a big wall notice that the frequency of the bus horn changes from 420 to 490 hertz when he hears is after being getting reflected from the wall. Find the speed of the bus if the speed of the sound is इतना। अब ये रिफ्लेक्शन का केस है, इसको जरा ध्यान से समझना। मान लीजिए आपका एक बस ड्राइवर है और यहां पर आपकी एक वॉल है, इसको रिफ्लेक्शन वाले से भी कर सकते हैं, लेकिन कई बच्चे पहली बार हो सकता है अगर कर रहे हो तो बेसिक से भी जा सकते हैं। अब जरा देखना, ये ड्राइवर ऑफ द बस है, अप्रोचेज द वॉल विद इसने हॉर्न को ब्लो करा तो एक इसको 420 हर्ट्ज भी सुनाई दी और 490 हर्ट्ज भी सुनाई दी। सर दो फ्रीक्वेंसी कैसे? भाई देखो, जो भी इसके अंदर बैठा होगा, ठीक है, जो भी इसके अंदर बैठा होगा, जैसे ही हॉर्न बजाएगा तो उसको वही फ्रीक्वेंसी तो सुनाई भी देगी। ऐसा क्यों? क्योंकि ये आपका अगर सोर्स है, ये भी अगर वी से चल रहा है, ये भी वी से चल रहा है, तो एन एपरेंट जो इसको डायरेक्टली सुनाई दे रही है, डायरेक्टली, ध्यान से समझना सर, जो डायरेक्टली आ रही है उसमें कोई चेंज आएगा क्या? N apparent will be N naught into, अगर आप ध्यान से देखें थ्री कितना है हमारे पास, 330, ठीक है, हमारे पास जो भी आपके साउंड की डायरेक्शन है, अगर आप किसी भी डायरेक्शन में लें, दोनों की वेलोसिटी सेम डायरेक्शन में है, है ना हमारे पास, या फिर आप कहें साउंड इज वेरी, जो सोर्स है इसी के पास ही प्रेजेंट है, तो दोनों की वेलोसिटी सेम है। अगर रिलेटिव वेलोसिटी ही नहीं हुई तो एपरेंट चेंज नहीं आएगा। यहां से तो आपको कई के बच्चों को कंफ्यूजन हो जाएगा, लेकिन आप ये समझ सकते हैं कि हमारे पास दोनों, मैं जहां पर हूं हॉर्न है वहीं पर मैंने प्रेस करा, मेरी फ्रीक्वेंसी और इसकी फ्रीक्वेंसी दोनों की मैच है, वो स्पीड मैच है सेम डायरेक्शन में, तो एपरेंट फ्रीक्वेंसी यहां नहीं आएगा। आएगा डिफरेंस कहां से, जरा इसको देखते हैं। एक तो इसने ये वाली जो फ्रीक्वेंसी here करी है, ठीक है, ये हो गई आपकी डायरेक्टली जो इसको सुनाई दी। फिर एक होएगी साउंड ऐसे जाएगी, इसके पास पहुंचेगी, टकरा के वापस इसके पास आएगी। तो दो स्टेप में हमारे पास होगा ये क्वेश्चन, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं, इसने एन जो डायरेक्टली इसने साउंड सुनी है, that is your actual frequency, और एक्चुअल कितनी है आपकी 420 हर्ट्ज की। और जो इनडायरेक्टली आएगी, जरा ध्यान समझना, उसको टू स्टेप प्रोसेस से हम लोग करते हैं। टू स्टेप प्रोसेस से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। सर टू स्टेप प्रोसेस में क्या होता है? टू स्टेप प्रोसेस में आप ये मानिए, अभी हमें स्पीड ऑफ द बस बतानी थी, ये velocity of the bus v है, ठीक है। पहले स्टेप में अगर मैं फर्स्ट स्टेप की बात करूं तो फर्स्ट स्टेप में आप ये समझिए कि आपका सोर्स, ये इसको वॉल को आप ऑब्जर्वर बना लीजिए एट रेस्ट, क्योंकि वॉल तो मूव नहीं कर रही है।
और आपने साउंड ऐसे गई हमारे पास और ये भी v से ऐसे ही जा रहा है। तो अगर n not आपकी जनरल फ्रीक्वेंसी थी, this is your n naught, ठीक है। तो जो पहला फ्रीक्वेंसी जो इसको मिलेगा n1 की अगर मैं बात करूं तो this will be n naught जो इसने डेवलप करी into velocity of sound is 330। ध्यान से देखना, आपका ऑब्जर्वर रेस्ट पर है तो कुछ नहीं लेंगे, डिवाइड बाय 330। अगर आप ध्यान से देखें हमारे पास दोनों सेम डायरेक्शन में माइनस we आ जाएगा, है ना। साउंड इधर जा रही है, बंदा भी इधर जा रहा है, माइनस, और डिनोमिनेटर कम हुआ तो हाई फ्रीक्वेंसी, जैसे ही आपका सोर्स पास आता है तो हाई फ्रीक्वेंसी साउंड सुनाई देती है। सेकेंड स्टेप में आप क्या करेंगे, ठीक है, सेकेंड स्टेप में अगर आप बात करें तो सेकेंड स्टेप में आप कह सकते हैं अब दीवार से ये चीज टकराएगी तो इसने जो फ्रीक्वेंसी इसको पाई इसने वापस रिफ्लेक्ट कर दी, तो विल, और कार आपकी इधर से आ रही है we speed से, अब ये आपका ऑब्जर्वर बन जाएगा और ये आपका एक सोर्स बन जाएगा। कितनी फ्रीक्वेंसी का? इतनी फ्रीक्वेंसी का, ठीक है। वेलोसिटी ऑफ साउंड आपकी इधर है, तो इस बार जो इसने इनडायरेक्ट फाइनल फ्रीक्वेंसी जो सुनी होगी that will be N one, ये वाली फ्रीक्वेंसी इनटू 330। अब जरा देखना, ये ऑब्जर्वर बन गया, अपोजिट डायरेक्शन में प्लस we divided by 330, और ये आपका सोर्स एट रेस्ट है, ये आ गया। एन वन की वैल्यू अगर आप डालेंगे तो यहां पर एन वन की वैल्यू आएगी एन नॉट इंटू, यहां लिख देता हूं, that will be N naught into 330 divided by 330 minus V into 330 plus V divide by 330, यही आ रहा है हमारे पास 330 माइनस we, है ना। तो यहां से अगर आप इसको देखें तो ये आपका और ये आपका कट गया, N naught into 330 plus V upon 330 minus V, कुछ इस प्रकार से आएगा। और ये आपकी इनडायरेक्ट फ्रीक्वेंसी आपको कितनी मिली है, इनडायरेक्ट आपको फ्रीक्वेंसी मिली है 490 हर्ट्ज की, ठीक है। तो ये आपकी जो इक्वेशन बनेगी that will be 490 hertz is equal to 420 original frequency, 330 plus V divide by 330 minus V. आप यहां से v को सॉल्व कर लेंगे। तो ये वाला क्वेश्चन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, रिफ्लेक्शन वाले क्वेश्चंस आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और एक क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क दे रहा हूं डॉपलर्स का, प्लीज आप इसको भी ट्राई कर लीजिएगा, ये सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है। चला जाए आगे।
तो यहाँ तक हमारे पास पर्याप्त समय में हम लोगों ने काफ़ी सारे क्वेश्चंस करे हैं और अप्रॉक्सीमेट 25 से ऊपर क्वेश्चंस करे हैं, ठीक है। तो आप सभी लोगों को इन क्वेश्चंस को अच्छे से ट्राई करना है, इसी पर आपके कई बार रिपीटेटिव है। इंपॉर्टेंट फैक्टर्स में मैं अगर आपको बताऊं तो सबसे पहले आप velocity of wave in a string and velocity of sound को एक बार अच्छे से कवर करिए। सेकेंड स्टेप में आप जाइए कि आप सारी इक्वेशंस को समझ लीजिए। हमारे पास कोई भी एसएचएम की वेव की इक्वेशन क्या है, ट्रेवलिंग वेव की इक्वेशन क्या है, स्टैंडिंग वेव की इक्वेशन क्या है और बीट्स की इक्वेशन हमारे पास क्या है, उनमें क्या क्या डिफरेंस है, के क्या है, ओमेगा क्या है, velocity of the particle maximum क्या है, वेलोसिटी ऑफ द वेव क्या है, ये सारी चीजें आप उसमें समझ लीजिए। तीसरी चीज जिस पर आपको जाना है that is your standing wave. Standing wave आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, उसमें आपके स्ट्रिंग के रेजोनेंस और आपके ऑर्गन पाइप्स के रेजोनेंस को समझना है, रेजोनेंस ट्यूब को आपको अच्छे से तैयार करना है। फिर उसके बाद आप जाएंगे अपने डॉपलर्स इफेक्ट पे और डॉपलर्स इफेक्ट के साथ ही आप अपनी बीट फ्रीक्वेंसीज को भी रिलेट कर लेंगे, तो आपका यहाँ पर चैप्टर हो जाएगा खत्म, ठीक है। तो यहाँ पर आके आपकी ग्यारहवीं वाली पार्ट खत्म होती है। मैं यहीं तक था आप लोगों के साथ, ठीक है। इसके बाद I hope, आ, शायद सलीम सर या फिर आदित्य आनंद सर आपके साथ ट्वेल्थ वाला पार्ट कंटिन्यू करेंगे। एक्चुअली में सर लोग बहुत ज़्यादा बिजी थे, ठीक है, इसलिए मैंने पूरा इलेवेंथ वाला पार्ट ले लिया है, ठीक है। तो सर लोग बहुत बिजी थे, अभी सिलेबस कंप्लीशन चल ही रहा था, अब तो I think sir लोग भी थोड़ा सा रिलैक्स हुए हैं, तो आप लोग ज़्यादा लोड मत देना, सर की बातों पे पूरा विश्वास रख के सर जो चीज़ एनालाइज करके आपको बताएंगे तो उसमें बहुत सारा एक्सपीरियंस है बेटा, ठीक है। आप शायद दो साल से पढ़ रहे होंगे, सर ने दो साल पढ़ने के बाद भी कई सालों से पढ़ाया है, ठीक है। तो प्लीज़ आप उस चीज़ की कदर रखना, और मैं बता रहा हूँ उस चीज़ को सिर्फ एक प्रैक्टिस में कन्वर्ट करने से ही आपको टीचर्स की बहुत सारी ब्लेसिंग्स मिल जाती हैं, ठीक है। और कई बार बुरा समय आने पर ब्लेसिंग्स ही काम आती हैं, ठीक है, समझ काम नहीं आती उस समय। तो मैं आप सभी लोगों को ऑल the best बोलूंगा अपनी तैयारी के लिए। आप अपने जोश शोर से पढ़ाई करते रहें, कंटिन्यूटी बनाए रखें। आपने आधा पड़ाव पार कर लिया है फिजिक्स का, अब आधा पड़ाव भी बहुत दिग्गज टीचर आप लोगों के साथ जुड़ेंगे और आपको पढ़ाएंगे। प्लीज आप खुशी-खुशी से सर लोगों के साथ जुड़ जाना, जो बोले सर उसको अच्छे से फॉलो करना, ठीक है। तो अपन लोग बहुत जल्द मिलेंगे, till then tata bye bye, take care, पढ़ते रहिए, मचाते रहिए।